पार्टी, कैसे हैं आप सब, कैसे हैं आप सब? चलिए भाई आ गए हैं हम अपनी अगली क्लास लेके। तो भैया पहले तो चाहिए जल्दी से इस वीडियो का जो लिंक है ना वो सारे फ्रेंड्स का शेयर करके आ जाइए, उनको बता दीजिए कि आज की क्लास का टॉपिक है network devices और भैया क्लास जो है ना वो स्टार्ट हो चुकी है, राइट। तो सब लोग की जल्दी से जल्दी जाइए और क्लास में लॉग इन कर दीजिए, क्लास को ज्वाइन कर लीजिए ना। तो जल्दी से जाओ और वीडियो का जो लिंक है वो शेयर करके आ जाओ सबके साथ। तो हम भी कर रहे हैं, आप भी करिए भाई, है ना, राइट। चलिए तो बच्चा यहाँ पे आपको कहानी समझ में आ गई होगी आज हम क्या पढ़ने वाले हैं। आज हम क्या पढ़ने वाले हैं, network devices पढ़ने वाले हैं बच्चा आज हम, है ना। तो चलिए अभी पढ़ेंगे बच्चा network devices और कल सुबह जो 10 बजे वाली क्लास है उसमें हम लोग पढ़ेंगे नेटवर्क की टोपोलॉजीज, राइट। तो बच्चा रेडी हो जाइए, पेन और पेपर लेके बैठिएगा क्योंकि भैया यहाँ पे क्लास के अंदर आज पेन पेपर की जरूरत थोड़ी सी पड़ने वाली है आप सब, राइट। क्यों पड़ने वाली है? क्योंकि भैया यहाँ पे क्लास में कुछ नोट्स भी मैं आपको बनाने के लिए बोलूंगा, तो उन नोट्स को अगर आपको बनाना है तो क्लास में आपको थोड़ा सा पेन पेपर लेके बैठना पड़ेगा, राइट। चलिए चलिए भैया, तो यहाँ पे बहुत सारे लोग ऑलरेडी लाइव आ चुके हैं, है ना। चलिए बहुत सारे लोग जो हैं पहले से ही लाइव बैठे हुए हैं भैया यहाँ पे, क्या बात है। चलिए क्या बात है भाई। चलिए तो बच्चा स्टार्ट करते हैं, सेशन को स्टार्ट करते हैं, राइट। स्टार्ट करें सेशन को। चलिए तो बच्चा network devices होती क्या है ये समझने से पहले स्टार्ट करते हैं हमारे इंट्रोडक्शन के साथ। So before starting today's class, let me introduce myself. I am Ashish Gwalani. I have completed my MTech and BTech in computer science. I am the gold medalist in computer science and I have more than 6 years of teaching experience, right? तो बच्चा यहाँ पे हमारा जो टेलीग्राम चैनल है वो है अकाउंट्स अड्डा और अनअकैडमी 11 12, तो दोनों ही चैनल आप ज्वाइन कर सकते हैं। बच्चा हमारा टॉपिक क्या है आज का, network topologies, right. Network topologies हमारा टॉपिक है और इसी के ऊपर आज हम बात करने वाले हैं, राइट। चलिए तो बच्चा यहाँ पे पहले तो जाइए इस वीडियो का लिंक शेयर कर दीजिए सबके साथ, है ना। क्लास स्टार्ट करने से पहले हम लोग जल्दी से जाते हैं, इस वीडियो का लिंक शेयर कर देते हैं सबके साथ ताकि सबको पता चल सके कि भैया क्लास जो है ना वो स्टार्ट हो चुकी है, राइट। चलिए तो लीजिए भैया मैंने भी लिंक शेयर कर दिया है, आप लोग भी कर दीजिए फटाफट फटाफट कर दीजिए भैया, है ना। चलिए तो I hope कि सबको लिंक मिल गया होगा बच्चा, है ना, सबको लिंक मिल गया होगा, राइट। तो भैया लिंक मिल चुका है, बस करना क्या है, अब जल्दी से जाना है और ज्वाइन करना है क्लास को, है ना, जल्दी से ज्वाइन करना है क्लास को बच्चा, राइट। चलिए तो भैया क्लास का लिंक आपको सबको मिल ही चुका है, है ना, और I think सबने ज्वाइन भी करना स्टार्ट कर दिया है, राइट। चलिए तो भैया यहाँ पे आज क्लास में आने वाला है बहुत मस्ती, बहुत मजा, क्योंकि भैया आज क्लास कुछ खास है, आज क्लास जो है ना वो कुछ खास है, राइट। चलिए तो स्टार्ट करते हैं बच्चा सेशन को।
सबसे पहला पार्ट है network devices, है ना, ये हम कंप्लीट करने वाले हैं। इसमें कौन-कौन सी डिवाइसेस पढ़ने वाले हैं, N I C, R J forty five, modem, repeater, ये सारे ही डिवाइसेस को हम कंप्लीट करने वाले हैं, राइट। तो बच्चा यहाँ पे जब भी आप network devices की बात करते हैं, तो जब भी हम कंप्यूटर नेटवर्क कोई क्रिएट करते हैं, कोई नया नेटवर्क क्रिएट करते हैं, तो सबसे पहली चीज हमको क्या चाहिए होती है, कंप्यूटर नेटवर्क बनाने के लिए कुछ नेटवर्किंग डिवाइसेस चाहिए होती है। उन नेटवर्किंग डिवाइसेस के बिना हम लोग कंप्यूटर नेटवर्क क्रिएट नहीं कर सकते, राइट। तो बच्चा सबसे पहली जो इंपॉर्टेंट चीज है वो है network devices, कि भैया network devices हमको चाहिए, उनके बिना हमारा कंप्यूटर जो है वो नेटवर्क क्रिएट नहीं कर पाएगा, राइट। तो network devices कौन-कौन सी होती हैं और किस-किस लेयर में काम करती है वो समझते हैं। तो बच्चा पहले एक जानकारी देना चाहूंगा आपको ओएसआई मॉडल के बारे में, कि जो आप देखते हैं ना कि भैया हमारा कंप्यूटर नेटवर्क काम कर रहा है, हम लोग यहाँ पे कोई भी व्हाट्सएप पे मैसेज सेंड करते हैं, हम लोग टाइप करते हैं, सेंड बटन पे क्लिक करते हैं, वो सामने रिसीवर के पास पहुंच जाता है। तो ये काम इतना आसान नहीं है, ये काम इतना आसान नहीं है बच्चा, क्योंकि यहाँ पे ये मैसेज जो होता है आप सेंड करते हैं, ये छह स्टेप से या सात स्टेप से होकर गुजरता है। तो वो जो लेयर है वो है बेसिकली हमारी ये layers, application layers, presentation layer, session layer, transport layer. तो यानी जब भी आप कोई मैसेज सेंड करते हैं ना इंटरनेट पे, तो आप जैसे सेंडर हैं, सामने वाला रिसीवर है, आप जब मैसेज सेंड करते हैं तो वो मैसेज नेटवर्क पे इन सात लेयर्स से होके गुजरता है, यानी इन सेवन लेयर से पास होके वो रिसीवर तक पहुंचता है, राइट। तो भैया यहाँ पे सात लेयर्स काम करती है, बट हमको तो पता ही नहीं पड़ता भाई, हम तो सिर्फ टाइप, मतलब व्हाट्सएप खोला, मैसेज टाइप करा और सेंड बटन पे क्लिक करा और व्हाट्सएप पहुंच गया मैसेज हमारा रिसीवर के पास, राइट। तो ये हम लोग को इतना आसान लगता है कि हमने सेंड पे क्लिक किया, सामने वाले के पास रिसीव हो गया, तो भाई ये तो चुटकियों का खेल है, है ना। बट आपको नहीं पता इंटरनली इतना लंबा प्रोसेस भी शामिल है, राइट। तो बच्चा यहां पे एक स्टैंडर्ड मॉडल बनाया गया था जिसको बोलते हैं ओएसआई मॉडल, है ना। और ये मॉडल जो था थियोरेटिकल मॉडल था, यानी इसको कभी इंप्लीमेंट नहीं किया गया, है ना। ये तो बच्चा थियोरेटिकल मॉडल था, थ्योरी की फॉर्म में रह गया, है ना। जो मॉडल इंप्लीमेंट हुआ वो था टीसीपी आईपी, है ना। वो मॉडल भी कुछ कुछ इसके जैसा ही है, वो जो मॉडल बना वो इसको देख के ही बनाया गया। तो ये कह सकते हैं कि ओएसआई तो रेफरेंस मॉडल है, है ना, ये एक थियोरेटिकल मॉडल है जिसको बनाया गया, इसमें सात लेयर्स थी और इसी को देख के टीसीपी आईपी मॉडल बनाया गया। और आज के जमाने में ये टीसीपी आईपी प्रोटोकॉल ही यूज होता है। यानी जब भी आप इंटरनेट पे कोई मैसेज सेंड करते हैं, कोई डेटा डाउनलोड करते हैं, तो वो जो डेटा होता है वो टीसीपी आईपी की लेयर्स से होके गुजरता है, है ना। बीच में टीसीपी आईपी प्रोटोकॉल काम करता है, राइट, क्लियर। तो बच्चा ये टीसीपी आईपी प्रोटोकॉल कैसे काम करता है ये तो हमको नहीं जानना, हमको इतना डिटेल में नहीं जानना, हमको तो ये पता करना है कि इन लेयर्स में जो डिवाइसेस यूज होते हैं, network devices, वो कौन-कौन सी हैं, राइट। तो हमको ये तीन लेयर में network devices पढ़नी है। पहली लेयर है फिजिकल लेयर, इसमें कौन-कौन सी network devices आती हैं जो ये ब्लू कलर से दिख रही हैं आपको, राइट।
NIC network interface card, RJ forty five, modem और रिपीटर, ये आती है फिजिकल लेयर में। फिर आती है हमारे ऊपर डेटा लिंक लेयर, इसके अंदर आती है ये डिवाइसेस, हब, ब्रिज और स्विच। थर्ड होता है नेटवर्क लेयर, जिसमें आता है राउटर और गेटवे। तो हमको ये दस डिवाइसेस जो है वो आज की क्लास में पढ़ के खत्म करनी है, राइट। चलिए तो बच्चा सबसे पहला समझते हैं नेटवर्क इंटरफेस कार्ड को, राइट। नेटवर्क इंटरफेस कार्ड क्या होता है, एनआईसी कार्ड जिसके बारे में कहा जाता है। बच्चा जब भी आप लोग इंटरनेट कनेक्ट करते हैं तो आपने अक्सर देखा होगा कि हम लोग दो तरीके से कनेक्ट करते हैं, या तो वाईफाई के थ्रू या फिर लैन केबल के थ्रू, राइट। तो बच्चा एनआईसी कार्ड आपका जो होता है वो कुछ इस तरीके से काम करता है, है ना। तो यहाँ पे इजी कंसेप्ट जी जुड़ चुके हैं, नमस्ते, कैसे हैं आप, कैसे हैं आप? चलिए भाई बहुत बहुत स्वागत है आपका हमारे इस चैनल पे, राइट। तो बच्चा यहाँ पे जब भी हम लोग इंटरनेट से कनेक्ट करना चाहते हैं अपने कंप्यूटर को या अपनी डिवाइस को, तो हम लोग क्या करते हैं, सिंपली एक केबल आ रही होती है इंटरनेट की, उस इंटरनेट की केबल को हम लोग प्लग इन कर देते हैं अपने लैपटॉप या कंप्यूटर के अंदर, राइट। तो भैया यहाँ पे जैसे आप लोग देख पा रहे हैं, यहाँ पे एक कार्ड है, ईथरनेट कार्ड, है ना। ये बच्चा कहलाता है हमारा ईथरनेट कार्ड, इसी को बोलते हैं हम NIC card, right, network interface card, है ना। ये क्या होता है बच्चा, जैसे ही आप अपने कंप्यूटर को देखेंगे अगर कभी, तो कंप्यूटर जब आप परचेस करते हैं तो कंप्यूटर में कंप्यूटर मैन्युफैक्चरिंग कंपनी जो होती है वो क्या करती है, कार्ड लगाती है कुछ इस तरीके का, जिसमें आप लोग अपनी लैन केबल अटैच कर पाते हैं। इंटरनेट की जो केबल होती है ना, वो आप अटैच करते हैं और अपने कंप्यूटर को इंटरनेट से जोड़ देते हैं, राइट। तो बच्चा ये जो कार्ड होता है अंदर, ये जो दिख रहा है आपको डायग्राम में, इसी को बोलते हैं हम नेटवर्क इंटरफेस कार्ड, है ना। ओहो नवदीप जी भी आए हैं, क्या बात है नवदीप जी, क्या बात है। चलिए तो भैया यहाँ पे जो कार्ड देख रहे हैं आप, इसी को बोलते हैं हम नेटवर्क इंटरफेस कार्ड। और इस नेटवर्क इंटरफेस कार्ड के ऊपर एक स्पेशल तरीके का एड्रेस छपा हुआ रहता है, जिसको बोलते हैं हम मैक एड्रेस। ये जो कंप्यूटर मैन्युफैक्चरिंग कंपनी है वो इस पर प्रिंट करके या कह सकते हैं कि इसमें सेव करके देती है हमको। ये एक फिजिकल एड्रेस होता है, यानी ये प्रिंटेड एड्रेस होता है और उसको हम चेंज नहीं कर सकते। यानी कंप्यूटर निर्माता कंपनी जो होती है, कंप्यूटर मैन्युफैक्चरिंग कंपनीज होती हैं, वो जैसे ही आपका लैपटॉप क्रिएट करती है तो लैपटॉप क्रिएट करते वक्त या कंप्यूटर क्रिएट करते वक्त उसमें एक एनआईसी कार्ड लगाती है इस तरीके का, जिसमें हम लोग इंटरनेट कनेक्ट कर पाते हैं लैन केबल लगा के। और इस एनआईसी कार्ड पे एक नंबर छपा रहता है जिसको बोलते हैं मैक एड्रेस, है ना। वो मैक एड्रेस हर कंप्यूटर का यूनिक होता है, यानी दुनिया में जितने भी कंप्यूटर्स हैं हर कंप्यूटर का मैक एड्रेस बिल्कुल यूनिक है, एक दूसरे से अलग है, राइट। तो एक यूनिक नंबर होता है जो कि छापा जाता है आपके कार्ड के ऊपर और यही कहलाता है आपका मैक एड्रेस या फिजिकल एड्रेस, राइट। तो ये कहां होता है, हमारे नेटवर्क इंटरफेस कार्ड पे होता है, क्लियर। अब नेटवर्क इंटरफेस कार्ड भी दो तरीके के होते हैं बच्चा। अगर आपके पास ट्रेडिशनल कंप्यूटर है, जो डेस्कटॉप कंप्यूटर हम यूज करते थे डब्बे वाला, तो उसमें आपने देखा होगा सिर्फ लैन केबल का ही पोर्ट होता था, उसमें वाईफाई होता ही नहीं था, है ना। तो उसमें तो सिर्फ यही वाला कार्ड लगा रहता था, ईथरनेट वाला कार्ड, जिसमें हम लोग यहाँ लैन केबल अटैच करते थे और अपने कंप्यूटर को इंटरनेट से कनेक्ट कर लेते थे। बट आजकल जो लैपटॉप्स आप परचेस करते हैं उन लैपटॉप्स में बच्चा दो तरीके के कार्ड आते हैं। एक तो आता है लैन केबल वाला कार्ड, जिसमें आप लैन केबल लगाते हैं, और दूसरा एक और एनआईसी कार्ड लगा रहता है, एक और नेटवर्क इंटरफेस कार्ड लगा रहता है जो कि होता है वाईफाई के लिए।
तो आजकल कंप्यूटर कनेक्ट करने के लिए लैपटॉप में दो ऑप्शन है, एक तो ईथरनेट कनेक्ट कर लो या फिर वाईफाई कनेक्ट कर लो, दोनों ही तरीकों से आप इंटरनेट को कनेक्ट कर सकते हैं अपने से, राइट। तो अगर आप वाईफाई यूज कर रहे हैं तो ये वाईफाई वाला नेटवर्क इंटरफेस कार्ड यूज होगा, और अगर आप लैन केबल से कनेक्ट करके बैठे हैं तो ईथरनेट कार्ड लगेगा, है ना। जनरली लैपटॉप में ये दोनों आते हैं, बट जो ट्रेडिशनल डेस्कटॉप होते थे उनमें सिर्फ ईथरनेट कार्ड लगा होता है, राइट। चलिए चलिए तो बिल्कुल सही है भैया। चलिए तो बच्चा यहाँ पे नेटवर्क इंटरफेस कार्ड जो है हमारा, इसको आप समझ चुके होंगे कि नेटवर्क इंटरफेस कार्ड जो है ये हमारी हेल्प करता है हमारे वर्क स्टेशन यानी हमारे कंप्यूटर को। ये वर्क स्टेशन का मतलब क्या है, कंप्यूटर, है ना, आपका जो डिवाइस है, राइट। तो हमारे कंप्यूटर को इंटरनेट से कनेक्ट करने में, नेटवर्क से कनेक्ट करने में हमारी मदद करता है, क्योंकि हम लोग अपनी नेटवर्क की केबल इसी कार्ड के अंदर अटैच करते हैं। और इस कार्ड पे एक यूनिक नंबर प्रिंट होता है जिसको बोलते हैं मैक एड्रेस या फिजिकल एड्रेस। मैक एड्रेस की फुल फॉर्म याद रखिएगा बच्चा, मीडिया एक्सेस कंट्रोल एड्रेस। ये पूछा जा सकता है एग्जाम में, media access control address, right. चलिए अब अगर आपको मैं कहूं कि सर आपने ये बात बताई हमको मैक एड्रेस जो होता है हमारे नेटवर्क इंटरफेस कार्ड पे छपा रहता है, चाहे वो ईथरनेट का कार्ड हो चाहे वो वाईफाई का कार्ड हो, दोनों पे ही मैक एड्रेस आता होगा, क्योंकि लैपटॉप में तो दोनों होते हैं ना भाई, ईथरनेट वाला भी कार्ड होता है और वाईफाई वाला भी कार्ड होता है। तो दो एनआईसी कार्ड यानी दो, दो नेटवर्क इंटरफेस कार्ड आपके लैपटॉप में लगे रहते हैं, है ना। तो भैया दोनों का मैक एड्रेस भी बिल्कुल अलग होता है, है ना। लैन वाले का अलग होगा, वाईफाई वाले का अलग होगा। एंडेला हाय बच्चा, क्या हाल है। चलिए तो बच्चा यहाँ पे दोनों का मैक एड्रेस अलग होगा। आप अगर चेक करना चाहते हैं अपने कंप्यूटर में कि मेरे कंप्यूटर का मैक एड्रेस क्या है, वाईफाई वाले एनआईसी कार्ड का मैक एड्रेस क्या है, ईथरनेट वाले मैक एड्रेस को क्या है, है ना। चलिए दोनों अगर आप चेक करना चाह रहे हैं तो भैया आपको कुछ नहीं करना, आपकी कंप्यूटर में एक कमांड प्रॉम्प्ट होता है, सीएमडी जिसको आप बोलते हैं ना, तो कमांड प्रॉम्प्ट ओपन करिए, वहां पे ये टाइप करिए लाइन आईपी कॉन्फ़िग, आईपी कॉन्फ़िग ये टाइप करके एक स्लैश लगा के आपको लिखना है ऑल, है ना। ये लिख के एंटर मारिए, एंटर मारते ही आपके सामने ये पूरा स्क्रीन आ जाएगा। इसमें अगर आप देखें तो दो तरीके की चीजें दिख रही है आपको, एक तो ईथरनेट दिख रहा है, एक वायरलेस दिख रहा है, है ना। ईथरनेट में आपके ईथरनेट वाला जो कार्ड है उसका फिजिकल एड्रेस या फिर मैक एड्रेस प्रिंट होगा। ये आपका मैक एड्रेस है, इसको फिजिकल एड्रेस भी बोलते हैं, मैक एड्रेस बोलते हैं। ये तो हुआ ईथरनेट वाले कार्ड का जिसमें आप लैन केबल अटैच करते हैं। अब आपके लैपटॉप में एक वायरलेस एनआईसी कार्ड भी होता है, नेटवर्क इंटरफेस कार्ड भी होता है, उसका मैक एड्रेस अलग है। देखिए ये रहा आपका वाईफाई वाले कार्ड का मैक एड्रेस, राइट। तो दोनों ही मैक एड्रेस आपको आप स्क्रीन पे चेक कर सकते हैं, आप अपने कंप्यूटर में भी चेक करिएगा, मैंने तो अपने कंप्यूटर का दिखाया आपको, राइट। चलिए तो बच्चा अब ये तो हुई बात एनआईसी कार्ड की यानी नेटवर्क इंटरफेस कार्ड की। अब आते हैं बच्चा बात कि अभी अभी कहा सर नेटवर्क इंटरफेस कार्ड में जो हमारा ईथरनेट वाला कार्ड होता है, ये इस तरीके का दिखाया आपने डायग्राम में, राइट। इसमें हम लोग लैन केबल अटैच करते हैं, यहां पे हम लोग अपनी ईथरनेट केबल या लैन केबल अटैच करते हैं, राइट। तो जब आप लैन केबल को छीलते हैं बच्चा, ईथरनेट केबल को छीलते हैं, तो अगर आपने कभी ईथरनेट केबल को छील के देखा हो, है ना, कट करके देखा हो, तो उसमें से आठ अलग अलग कलर के तार निकलते हैं, यानी एट कलर्स के अलग अलग कलर्स के वायर्स होते हैं इसमें, राइट। आठ कलर के वायर्स होते हैं बच्चा, है ना, कोई रेड, ग्रीन, ब्लू, येलो, ऐसे अलग अलग तरीके के वायर्स देखेंगे। तो ये सारे ही वायर्स हमारे कुछ ना कुछ स्पेसिफिक रीजन से बनाए जाते हैं और हमको इनको अपने डिवाइस से कनेक्ट करना होता है। तो भैया अब इन आठ वायर्स को, यानी अगर हम लैन केबल छीलते हैं तो उसमें आठ अलग अलग रंग के तार निकलते हैं। उसको अगर मुझे अपने कंप्यूटर से कनेक्ट करना है तो मुझे अपने कंप्यूटर खोल के उसमें नेटवर्क इंटरफेस कार्ड में सोल्डिंग करनी पड़ेगी, इन आठों तार को कनेक्ट करना पड़ेगा, सोल्डिंग वायर से कनेक्ट करना पड़ेगा, राइट। तो बच्चा ये काम तो डिफिकल्ट होगा, है ना, बार बार ऐसे सोल्डिंग हटाएंगे निकालेंगे थोड़े ना। तो हम लोग क्या करते हैं बच्चा, इसके लिए कनेक्टर यूज करते हैं स्पेशल टाइप का। आपने देखा होगा अगर अपने स्कूल में कभी या कहीं पे अगर आप गए हो, लैन केबल अटैच की हो, तो लैन केबल के आगे इस तरीके कुछ कनेक्टर लगा रहता है, ये दिख रहा है आपको डायग्राम। आप क्या करते हैं, इस कनेक्टर को उठाते हैं और सीधा अपने लैन केबल वाले पोर्ट में लगा देते हैं, ईथरनेट एनआईसी कार्ड जो है, ईथरनेट वाला नेटवर्क इंटरफेस कार्ड है, उसमें इंसर्ट कर देते हैं, राइट। तो ये कनेक्टर क्या करता है, कनेक्टर मदद करता है उन आठ तारों को, ये दिख रहा है आपको अंदर रेड ग्रीन ब्लू तार दिख रहे हैं आपको ये, है ना। तो ये जो वायर्स दिख रहे हैं आपको अलग अलग कलर के अंदर, इन वायर्स को आपके कंप्यूटर से कनेक्ट करने में ही आपकी मदद करता है। तो बेसिकली कनेक्टर लगा हुआ है इन तारों के बीच में और आपके एनआईसी कार्ड के बीच में, जो उन तारों को आपके नेटवर्क इंटरफेस कार्ड से कनेक्ट कर रहा है, तो बीच में ज्वाइंट का काम कर रहा है, राइट। इसी को बोलते हैं बच्चा RJ forty five, registered jack forty five. इसका फुल फॉर्म होता है रजिस्टर्ड जैक फोर्टी फाइव, जो कि लैन केबल में उपस्थित आठ तारों को हमारे ईथरनेट कार्ड से कनेक्ट करने के काम आता है। क्लियर? अगला बच्चा जो हमारा टॉपिक है वो है मॉडेम, है ना। अब हम लोगों ने दो डिवाइस कंप्लीट कर ली है, ध्यान से देखिएगा भैया, यहां पे नेटवर्क इंटरफेस कार्ड कंप्लीट हो गया, आरजे फोर्टी फाइव कंप्लीट हो गया, दोनों ही किस लेयर की हैं? फिजिकल लेयर की डिवाइसेस हैं, फिजिकल लेयर की डिवाइसेस हैं, राइट। तो भैया श्रुति पूछ रही है कि सर आप सीएस नहीं पढ़ाते? बच्चा सीएस अभी तक तो नहीं पढ़ा रहा, अभी मैं आईपी ही पढ़ा रहा हूं, मगर कंप्यूटर नेटवर्क तो आपके सीएस में भी है भाई, कंप्यूटर नेटवर्क तो आपके सीएस में भी है, तो आप उधर भी इसको देख सकते हैं बच्चा, यहां से पढ़ सकते हैं, यहां से आप बिल्कुल पढ़ सकते हैं बच्चा, यहां से पढ़ के आप वहां इंप्लीमेंट करिए ना, ये डिवाइसेस तो आपके कंप्यूटर में, आपके सिलेबस में भी है, है ना। तो आप अटेंड करिए क्लासेस, प्लेलिस्ट मेरी है अंदर आपके यहाँ पे डिस्क्रिप्शन में, वीडियो के डिस्क्रिप्शन में आपको प्लेलिस्ट मिल जाएगी, उस प्लेलिस्ट में जाके आप वीडियोस देखिए, है ना। तो आप सीएस के भी वीडियोस, आप जो आपके सीएस के सिलेबस का पार्ट है वो तो आप पढ़ ही सकते हैं, राइट। और कोशिश करूंगा मैं कि सीएस पे एक अलग से सीरीज लॉन्च करूं लास्ट में एग्जाम्स के टाइम पे। अभी तक तो मैंने सीएस नहीं पढ़ा है, बट आईपी ही पढ़ा रहा हूं। बट अगर आप सीएस के लिए कहेंगे तो भैया सीएस भी हम पढ़ा देंगे, है ना। तो लास्ट में जैसे पिछले साल हमने करा था ना वन शॉट सीरीज, है ना, एग्जाम टाइम में वन शॉट रिवीजन कराया था, वैसे आपके लिए भी करा देंगे, राइट। चलिए तो बच्चा अब आते हैं मॉडेम पे, है ना। जब तक श्रुति आप ये वाला टॉपिक तो समझिए, क्योंकि ये तो आपके सिलेबस में भी है, ये वाला पार्ट तो आपके सिलेबस में भी है। अभी हम पढ़ रहे हैं network devices, सुबह दस बजे वाली क्लास में होगा मेरी नेटवर्क की टोपोलॉजीज, वो भी आपके सिलेबस में है, तो ये दो टॉपिक तो आपके कवर हो जाएंगे, राइट। चलिए, तो मॉडेम क्या होता है, मॉडेम का काम क्या होता है? ये भी फिजिकल लेयर का डिवाइस है बच्चा, ये भी फिजिकल लेयर का ही डिवाइस है। इसका काम क्या होता है, है ना भैया, आप सब जानते हैं, बचपन से पढ़ते आ रहे हैं कि सर कंप्यूटर जो होता है वो सिर्फ बाइनरी भाषा को समझता है, यानी जीरो वन की लैंग्वेज को समझता है, है ना। जीरो वन की लैंग्वेज मतलब सर, है ना, तो कुंदन जी हेलो बच्चा, क्या हाल है। जीरो वन की लैंग्वेज का मतलब क्या होता है, डिजिटल लैंग्वेज का मतलब क्या होता है, डिजिटल सिग्नल का मतलब क्या होता है, ये समझने वाली बात है ना, ये समझने वाली बात है। सिर्फ आपने रट्टाफिकेशन कर रखा है आज तक, क्योंकि टीचर ने आपको पढ़ाया कि भैया कंप्यूटर सिर्फ डिजिटल सिग्नल को ही समझता है, कंप्यूटर सिर्फ डिजिटल लैंग्वेज को ही समझता है, है ना, बाइनरी लैंग्वेज को ही समझता है। आपको बचपन से रटाया जा रहा है कि कंप्यूटर सिर्फ जीरो वन को समझता है, जिसको बोलते हैं हम बाइनरी लैंग्वेज, है ना। तो कंप्यूटर सिर्फ इस बाइनरी लैंग्वेज को समझता है और किसी लैंग्वेज को समझता ही नहीं है, है ना। ये हम लोगों ने पढ़ रखा है बचपन से, राइट। तो बच्चा ये बाइनरी लैंग्वेज को क्यों समझता है, बाकी लैंग्वेजेस को क्यों नहीं समझता, ये क्यों नहीं पढ़ा आपने आज तक, है ना। ऐसा क्या रीजन है कि सिर्फ ये बाइनरी लैंग्वेज ही पढ़ पाता है, है ना, जीरो वन ही क्यों समझ में आता है? सुनिए अच्छे से रीजन सुनिएगा, आपको याद रख लीजिएगा, जीवन में बहुत काम आने वाला है, है ना। तो भैया कंप्यूटर में जो सर्किट्स लगे रहते हैं, कंप्यूटर में जो सर्किट्स लगे रहते हैं, आपने कभी कंप्यूटर खोल के देखा हो तो उसमें जो सर्किट्स होते हैं वो लॉजिकल सर्किट्स होते हैं बच्चा। लॉजिकल सर्किट्स क्या होते हैं? आपने फिजिक्स में पढ़े होंगे AND gate, OR gate, NOR gate, है ना। तो लॉजिकल सर्किट्स उन्हीं को बोला जाता है जो ये एंड गेट और गेट होते हैं ना, ये वाले गेट्स, है ना। आपने सुना होगा जीरो वन इनपुट देते हैं तो यहां से आ जाता है आउटपुट जीरो, है ना, और और में आता है वन। तो ये बच्चा होते हैं लॉजिकल सर्किट्स, है ना। तो कंप्यूटर में जो सर्किट्स लगे रहते हैं वो सर्किट्स कौन से होते हैं? लॉजिकल सर्किट्स, जो जीरो वन पे काम करते हैं। उनको दो ही इनपुट समझ में आते हैं, जीरो या वन, है ना, और कोई इनपुट उनको समझ में ही नहीं आता, और कोई सिग्नल समझ में ही नहीं आता। तो कंप्यूटर में जो कार्ड लगा हुआ है, जो मदरबोर्ड लगा हुआ है, जो सर्किट लगा हुआ है, वो लॉजिकल सर्किट्स पे बेस्ड है, कॉम्बिनेशनल सर्किट्स पे बेस्ड है। तो ये कारण होने की वजह से ही उनको सिर्फ जीरो वन के इनपुट सिग्नल ही समझ में आते हैं, बाकी सिग्नल समझ में ही नहीं आते, राइट। तो इसीलिए कंप्यूटर को जब भी कोई सिग्नल दिया जाता है तो डिजिटल सिग्नल दिया जाता है, यानी बाइनरी सिग्नल दिया जाता है। अब डिजिटल सिग्नल कैसा दिखता है? ऐसा, राइट, ऐसा सिग्नल होता है डिजिटल सिग्नल, जिसमें नीचे के लो पार्ट को दिखाया जाता है जीरो से, हायर पार्ट को दिखाया जाता है वन से। ये अगेन जीरो, ये वन, ये जीरो, ये वन। तो जो ऊंचा ऊंच है, कहते हैं ना पहाड़ जो ऊंचा है वो है वन, और जो लो लेवल है वो जीरो है, राइट। और दूसरे सिग्नल्स होते हैं जो कि होते हैं एनालॉग सिग्नल्स, है ना, जिनमें वैल्यू वेरी करती रहती है, इस तरीके से चलता है सांप की तरह, है ना। इसमें यहाँ जीरो है, यहाँ जीरो पॉइंट वन है, यहाँ जीरो पॉइंट थ्री है, यहाँ वन आ गया, राइट। इस तरीके से जो वैल्यूज होती है वो डिफर करती है, बहुत सारी वैल्यूज होती है, राइट। इसमें कोई परमानेंट पीक सिग्नल नहीं होता कि यही सिग्नल होगा, बहुत सारी वैल्यूज होती है, वैरायटी होती है, राइट। तो ये वेरी करता रहता है, इसकी वैल्यूज होती है वेरी करती रहती है सांप की तरह, राइट। तो ये कहलाता है एनालॉग सिग्नल और ये कहलाता है डिजिटल सिग्नल, राइट। इसको डिजिटल बोलते हैं, इसको एनालॉग बोलते हैं। क्लियर है बच्चा? तो अब हम समझते हैं मॉडेम को, क्योंकि मॉडेम समझने से पहले आपको ये समझना बहुत जरूरी था कि डिजिटल और मॉडेम एनालॉग सिग्नल होते क्या हैं, राइट। मॉडेम क्या होता है बच्चा? मॉडेम क्या होता है सुनिएगा अच्छे से।
बच्चा जब भी आप कंप्यूटर से कोई मैसेज सेंड करते हैं किसी और पर्सन को, जैसे कि मान लीजिए यहां पे कुंदन जी बैठे हैं, है ना, ये कुंदन जी जो हैं ये मैसेज सेंड कर रहे हैं यहां पे श्रुति को, राइट, यहां बैठी हुई हमारी श्रुति जी, राइट। अब कुंदन ने यहां पे क्या करा, कोई मैसेज टाइप करा और मैसेज सेंड पे क्लिक कर दिया। सेंड पे जैसे ही क्लिक करा तो उसके कंप्यूटर ने एक डिजिटल सिग्नल जो है वो छोड़ा, है ना, एक डिजिटल सिग्नल भेजा, है ना, क्योंकि कंप्यूटर डिजिटल सिग्नल पे ही काम करता है, डिजिटल लैंग्वेज यानी बाइनरी लैंग्वेज पे काम करता है, तो जो सिग्नल भेजेगा वो भी डिजिटल आएगा। ये डिजिटल सिग्नल आया, है ना, बट प्रॉब्लम क्या है कि जो बाहर आपके गली के अंदर लाइन बिछी हुई है, टेलीफोन लाइन, जिसके द्वारा ये सिग्नल ट्रेवल करेगा, जो इंटरनेट की लाइन बिछी हुई है, है ना, वो जो लाइन है, वो जो केबल है, वो सिर्फ एनालॉग सिग्नल को समझती है, यानी उन केबल्स में जो सिग्नल्स आते हैं वो एनालॉग सिग्नल होते हैं, और आपका कंप्यूटर डिजिटल सिग्नल दे रहा है। तो भैया मैं डिजिटल सिग्नल को तो उस लाइन पे भेज ही नहीं सकता, है ना, तो फिर हमारा मैसेज श्रुति तक पहुंचेगा कैसे? तो भैया काम ऐसा करेंगे हम लोग, बीच में लगाएंगे एक डिवाइस जिसको बोलते हैं मॉडेम। ये दिख रहा है मॉडेम आपको, राइट। ये मॉडेम क्या करेगा, कुंदन द्वारा भेजे गए मैसेज को डिजिटल सिग्नल से कन्वर्ट कर देगा एनालॉग सिग्नल में। यानी मॉडेम क्या करेगा, इस डिजिटल सिग्नल को लेगा और इसको कन्वर्ट कर देगा एनालॉग सिग्नल में। अब ये एनालॉग सिग्नल बाहर जो ट्रेवल कर रही है हमारी लाइन, जो हमारी लाइन जा रही है टेलीफोन की, इंटरनेट की, उसमें एनालॉग सिग्नल ट्रेवल करेगा, है ना, और ट्रेवल करता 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 ये पहुंचेगा श्रुति के एंड पे, है ना, रिसीवर के एंड पे। अब जब रिसीवर के एंड पे पहुंचेगा तो वापस वही प्रॉब्लम है कि हमारा जो मैसेज आया है वो तो एनालॉग सिग्नल है, ये जो सिग्नल आया है ये तो एनालॉग सिग्नल है। अब इस एनालॉग सिग्नल को मैं इसके कंप्यूटर को दे नहीं सकता, श्रुति कंप्यूटर, क्यों? क्योंकि श्रुति का कंप्यूटर जो डिजिटल डिवाइस है, वो एक कंप्यूटर है, वो डिजिटल सिग्नल को समझता है। तो अब मुझे उल्टा काम करना पड़ेगा, अब मुझे इस एनालॉग सिग्नल को डिजिटल सिग्नल में कन्वर्ट करना पड़ेगा, ठीक है, वापस से इसको डिजिटल सिग्नल में कन्वर्ट करना पड़ेगा। तो यहां तो हमने डिजिटल से किया था एनालॉग में कन्वर्ट, अभी एनालॉग में ट्रेवल किया, एनालॉग से वापस डिजिटल में कन्वर्ट करना पड़ेगा और फिर ये डिजिटल सिग्नल दे दिया जाएगा श्रुति कंप्यूटर को। तो ये काम भी कौन करेगा बच्चा, ये काम भी करेगा हमारा मॉडेम। तो मॉडेम दोनों काम करता है बच्चा, मॉडेम दोनों काम करता है, वो डिजिटल सिग्नल को एनालॉग सिग्नल में कन्वर्ट करता है और अगेन एनालॉग को वापस डिजिटल में कन्वर्ट करता है। तो जब कोई मॉडेम डिजिटल सिग्नल को एनालॉग में कन्वर्ट करता है, यानी अगर हम लोग चल रहे हैं डिजिटल से एनालॉग की तरफ, राइट, डिजिटल टू एनालॉग, तो इसको तो बोला जाता है बच्चा मॉड्यूलेशन। क्या बोला जाता है? मॉड्यूलेशन, मॉड्यूलेटर प्रोसेस, है ना। इस चीज को बोला जाता है डिजिटल टू एनालॉग को बोला जाता है मॉड्यूलेशन, है ना, मॉड्यूलेशन, राइट। और जब कोई सिग्नल को एनालॉग से डिजिटल में कन्वर्ट किया जाता है तो उसको बोलते हैं डीमॉड्यूलेशन, डीमॉड्यूलेशन, है ना। तो जो ये हमारा मॉडेम होता है ये दोनों ही काम करता है बच्चा, ये दोनों ही काम करता है, मॉड्यूलेशन का काम भी करता है, डीमॉड्यूलेशन का। कि जो सेंडर है, सेंडर के एंड में तो क्या करा इसने, डिजिटल को एनालॉग में कन्वर्ट किया, यानी यहां पे करा इसने मॉड्यूलेशन वाला काम, यहां तो हुआ मॉड्यूलेशन वाला काम, और जो डीमॉड्यूलेशन वाला काम हुआ ये रिसीवर एंड पे हुआ कि एनालॉग से इसको डिजिटल में कन्वर्ट किया।
क्लियर है? क्लियर है? चलिए बिल्कुल कराएंगे, कोशिश करेंगे बच्चा, ये भी करा देंगे, राइट। चलिए, तो ये तो था बच्चा हमारा मॉडेम। अब बारी आती है हमारे अगली डिवाइस की, जो कि है रिपीटर। ये रिपीटर क्या करता है ना, ये कौन सी बला का नाम है सर, तो सुनिएगा अच्छे से कहानी इसकी भी। बच्चा आपने अक्सर देखा होगा कि आपके गली मोहल्ले में जो इंटरनेट की लाइन जा रही है, जो टेलीफोन की लाइन जा रही है, है ना, एक पोल से दूसरे पोल पे, तो आपने देखा होगा जैसे एक पोल है हमारा, है ना, इस पोल से लाइन जा रही है दूसरे पोल पे, है ना, ये हमारा दूसरा पोल है, राइट, इधर ये दूसरा पोल है, ये हमारा एक पोल है, है ना, तो इन पे लाइन जा रही होती है। तो इन पे अक्सर आपने देखा होगा कि कुछ ऐसे बॉक्स टाइप लटक रहे होते हैं, राइट, इस टाइप कुछ बॉक्सेस लटक रहे होते हैं हवा में, इन पोल्स पे कुछ ऐसे बॉक्सेस टाइप टंगे रहते हैं, है ना। ये बॉक्सेस टाइप जो डिवाइस आपको दिखती है ना, इसी को बोलते हैं हम लोग रिपीटर। ये क्या होता है बच्चा रिपीटर, कि भैया जब आप लोग कह रहे हैं कि ये जो लाइन है, पूरी इंटरनेट की जो लाइन है, लाइन केबल पूरे शहर में बिछी हुई है, है ना, पूरे कंट्री में बिछी हुई है, तो भैया ऑब्वियस सी बात है जब इन पे सिग्नल्स ट्रेवल करते हैं, जब इन पे सिग्नल्स जो हैं ये ट्रेवल करते हैं, तो इन पे बाहर के टेम्परेचर का, क्योंकि तार तो भैया खुली है ना बाहर हवा में, है ना, तो इस तार पे टेम्परेचर का, प्रेशर का, पानी का, सब चीजों का असर पड़ता है, राइट, क्योंकि तार में सिग्नल ट्रेवल कर रहे हैं, कहीं टेम्परेचर बहुत ज्यादा होता है, कहीं बहुत ज्यादा ठंड होती है ना, तो भैया इन सब चीजों का इफेक्ट आता है, है ना। ओहो क्या बात है, thank you so much Shruti ji, thank you so much. ठीक है, तो बच्चा यहां पे आपने देखा कि जब ये पोल पे सिग्नल ट्रेवल कर रहे हैं, तो सिग्नल ट्रेवल कर रहे हैं तो इस पे क्या बहुत सारी चीजें इफेक्ट करती हैं। पहली बात तो तार जो होता है ना, वायर, उसके अंदर कुछ रेजिस्टेंस होता है, है ना, रेजिस्टेंस होता है कि सिग्नल जो है थोड़ा चल के चल के चलते चलते वो वीक होने लग जाता है, राइट। और वीक रेजिस्टेंस के अलावा और कारणों से भी वो वीक होता है कि भैया बाहर टेम्परेचर है, धूप पड़ती है, बारिश पड़ती है, है ना, कहीं पे इलेक्ट्रोमैग्नेटिक इफेक्ट आ जाता है, कोई चुंबकीय प्रभाव आ जाता है, तो उन चीजों से सिग्नल क्या होते हैं, वीक होते चले जाते हैं। जैसे मान लीजिए आपके घर से सिग्नल निकला और 100 मीटर 200 मीटर की डिस्टेंस पे जाने के बाद सिग्नल क्या हो जाएगा, वीक हो जाएगा, क्योंकि बीच में रेजिस्टेंस आएंगे, टेम्परेचर में, प्रेशर में बहुत सारी चीजें आती हैं जिसकी वजह से वो सिग्नल्स वीक हो जाते हैं, राइट। अब क्या करना होता है हमको, उसको सिग्नल को वापस से एनर्जी जो होती है उसकी वापस मेंटेन की जाती है, उस सिग्नल को वीक से वापस स्ट्रॉन्ग में कन्वर्ट करना होता है, अदरवाइज वो आगे तक ट्रेवल ही नहीं कर पाएगा, है ना, वो तो कमजोर पड़ जाएगा रास्ते में, राइट। क्योंकि हमको तो ये क्वालिटी मेंटेन करनी होती है, डेटा की क्वालिटी मेंटेन करनी होती है, जैसा मैंने सेंड किया है रिसीवर तक वैसा ही पहुंचना चाहिए डेटा, है ना। तो भैया यहां पे काम करता है रिपीटर। रिपीटर क्या होते हैं, आपने देखा होगा कि जो बॉक्सेस टांगते हैं ये पोल पे आपको वायर पे टंगे हुए दिखते हैं बॉक्सेस, ये क्या करते हैं, जब कोई सिग्नल बहुत दूरी पे चलने के बाद वीक हो जाता है तो ये रिपीटर क्या करते हैं, उसको एम्पलीफाई कर देते हैं, यानी इसकी पावर को वापस इंक्रीज कर देते हैं, बूस्ट कर देते हैं, है ना, और ये सिग्नल वीक से वापस क्या हो जाता है, स्ट्रॉन्ग। यानी अभी अगर मैं बात करूं तो आजकल हर 100 मीटर की डिस्टेंस पे, 100-100 मीटर की डिस्टेंस पे ये रिपीटर्स लगाए जाते हैं, और रिपीटर का काम ही होता है, रिपीटर का काम ही होता है कि सिग्नल जब वीक हो जाए तो उसको वापस से स्ट्रॉन्ग बना दिया जाए, राइट राइट, क्लियर बच्चा।
क्लियर? चलिए, तो कनिष्क साहब स्पैम मत करिए बच्चा, है ना। हेलो यशराज, क्या हाल है बच्चा, है ना। चलिए, तो ये समझ में आ गया बच्चा। अब आपको एक चीज और बता देता हूं मैं, एक चीज और समझा देता हूं कि यहां पे बहुत सारी तरीके की अलग-अलग केबल्स यूज की जाती है ना, ट्रांसमिशन के लिए बहुत सारी केबल्स यूज की जाती हैं। कुछ केबल्स जैसे आप लोग जनरल देखते हैं, और आजकल ऑप्टिकल फाइबर केबल आ गई है, है ना। तो केबल्स के हिसाब से रिपीटर लगाया जाता है। जैसे जो नॉर्मल केबल होती है, है ना, कोएक्सियल केबल, उसमें तो भैया क्या होता है कि सौ सौ मीटर के बाद हमको रिपीटर लगाने पड़ जाते हैं, क्योंकि उनकी डिस्टेंस बहुत कम होती है। थोड़ी सी डिस्टेंस पे जाते ही वो लोग सिग्नल को वीक कर देते हैं। वो वायर्स जो होते हैं उनकी क्षमता उतनी ज्यादा नहीं होती, थोड़ी सी दूरी पे चलते ही सिग्नल्स वीक होने लग जाते हैं। तो जो नॉर्मल केबल्स होती हैं उनमें तो हंड्रेड हंड्रेड मीटर्स के बाद ये रिपीटर लगाने पड़ते हैं। बट जो आजकल चल रही है optical fibre cable, optical fibre cable की खासियत होती है कि साठ किलोमीटर तक वो सिग्नल की पावर लॉस किए बिना वो ट्रेवल कर देता है, है ना, सिग्नल को। तो ऑप्टिकल फाइबर की कैपेसिटी कितनी अच्छी है, उसकी क्षमता कितनी अच्छी है कि भैया साठ किलोमीटर तक हमको रिपीटर लगाने की जरूरत ही नहीं पड़ती, वो सिग्नल स्ट्रॉन्ग का स्ट्रॉन्ग रहता है। साठ किलोमीटर के बाद वो थोड़ा थोड़ा वीक पड़ना स्टार्ट होता है, तो हमको जो रिपीटर लगाने पड़ते हैं वो साठ साठ किलोमीटर के बाद लगाने पड़ते हैं। इसलिए ऑप्टिकल फाइबर कहते हैं महंगा जरूर है, बट फ्यूचर के हिसाब से बहुत अच्छा है, है ना। चलिए अब आते हैं बच्चा, ये तो हो गई हमारी फिजिकल लेयर वाली डिवाइसेस। फिजिकल लेयर की चार डिवाइसेस थी, चारों हमने कंप्लीट कर ली, राइट। देखिए NIC network interface card complete किया, आरजे फोर्टी फाइव, मॉडेम और रिपीटर, ये चारों हमने कंप्लीट कर दिए। अब हम एंट्री मार रहे हैं डेटा लिंक लेयर में, इसमें, इस लेयर में, राइट, इस वाली लेयर में एंट्री मार रहे हैं। इस वाली लेयर में तीन डिवाइसेस है, हब, ब्रिज और स्विच। ये जो लेयर है बच्चा, ये मैक एड्रेस पे काम करती है। मैक एड्रेस क्या होता है, मैंने अभी अभी आपको बताया था कि जो फिजिकल लेयर में नेटवर्क इंटरफेस कार्ड होता है, जहां पे हम इंटरनेट की केबल अटैच करते हैं, यहां पे एक नंबर प्रिंट होता है जो कि कंप्यूटर मैन्युफैक्चरिंग कंपनी प्रिंट करके देती है, उसी को बोलते हैं मैक एड्रेस, राइट। तो अब जो हम डिवाइस पढ़ेंगे ना, वो तीनों की तीनों डिवाइसेस जो हैं, ये तीनों डिवाइसेस जो हैं ये मैक एड्रेस पे काम करती है, राइट। तो ये हम लोग जो पढ़ रहे हैं तीनों डिवाइसेस, ये तीनों डिवाइसेस डेटा लिंक लेयर की हैं, है ना, डेटा लिंक लेयर की हैं, और ये तीनों की तीनों मैक एड्रेस पे काम करती है डिवाइसेस। चलिए देखते हैं किसका क्या यूज है, अच्छे समझते हैं, राइट। चलिए अच्छे समझते हैं बच्चा ना, अच्छे समझते हैं इसको। चलिए चलिए बच्चा, तो अब आगे समझते हैं कहानी को, सुनिएगा अच्छे से। सबसे पहली डिवाइस आती है बच्चा हब, है ना। हब एक तरीके की इलेक्ट्रॉनिक डिवाइस है, है ना, जो कि क्या करती है, नेटवर्किंग में एक बहुत इंपॉर्टेंट रोल प्ले करती है कि जब आपको कंप्यूटर्स को आपस में कनेक्ट करना होता है, बहुत सारे कंप्यूटर्स को आपस में कनेक्ट करना होता है। जैसे कि मान लीजिए एक ऑफिस है, चलिए, तो कुंदन कुमार पूछ रहे हैं सर क्रॉस सेक्शन एरिया भी तो ज्यादा कर सकते हैं रेजिस्टेंस कम करने के लिए, है ना। बहुत चीजें कर सकते हैं बच्चा, बहुत चीजें कर सकते हैं, बट जनरली हम लोग सस्ता जुगाड़ जो बनाते हैं वो रिपीटर बनाते हैं, राइट। चलिए तो बच्चा यहाँ पे सुनिएगा, सबसे पहली एक डिवाइस आ रही है जो हमारी डेटा लिंक लेयर की network devices पढ़ रहे हैं, उसमें सबसे पहली डिवाइस है वो है हब। हब क्या करता है बच्चा, जैसे कि आपको डायग्राम में यहाँ पे दिख रहा है कि कुछ कंप्यूटर्स हैं, है ना, ये चार और पांच छह सात, सेवन कंप्यूटर्स हैं। सेवन कंप्यूटर्स को मैंने क्या कर रखा है, आपस में कनेक्ट करने के लिए, इनका एक नेटवर्क बनाने के लिए मैंने क्या कर रखा है, एक बीच में डिवाइस लगा रखी है जिसको बोलते हैं हब, है ना। ये हब कैसा होता है आपको यहां डायग्राम में दिख रहा है, ये वाले डायग्राम में, सेकंड डायग्राम में, राइट। इस हब की अगर बच्चा मैं बात करूं तो इस हब में ये दिख रहा है आपको सेकंड डायग्राम में, इस हब में ये कुछ इस तरीके का बॉक्स होता है, सेट टॉप बॉक्स टाइप दिखता है आपको। इसमें बहुत सारे होल्स होते हैं, है ना, जिनमें आप लैन केबल अटैच कर सकते हैं। तो हम क्या करते हैं, इस हब को बीच में रख देते हैं और हर कंप्यूटर से एक एक लैन केबल बिछाई जाती है, जिसका एक छोर तो कंप्यूटर में कनेक्ट किया जाता है और एक इस हब में कनेक्ट कर दिया जाता है, राइट। ऐसे ही इस हब में हम सारे कंप्यूटर्स को कनेक्ट करते हैं और हमारा एक नेटवर्क क्रिएट हो जाता है, राइट। तो बेसिकली कह सकते हैं कि नेटवर्क को क्रिएट करने के लिए, कंप्यूटर के नेटवर्क को क्रिएट करने के लिए हम हब को यूज करते हैं, राइट। तो ये हमारा लोकल एरिया नेटवर्क या कुछ छोटा सा नेटवर्क बनाने में हमारी बड़ी मदद करता है, राइट। अब बच्चा सुनिए कहानी कि इस हब की खासियत क्या होती है और बुराइयां क्या होती है, है ना। क्योंकि भैया हर डिवाइस की कुछ ना कुछ एडवांटेजेस होंगे तो डिसएडवांटेज भी होंगे, है ना। एक एक करके हम सबको पढ़ते हैं, राइट। बच्चा ये क्या करता है, बहुत इजीली हमको नेटवर्क बनाने में मदद करता है हमारी, कि हम क्या करेंगे, जैसे एक ऑफिस है, ऑफिस में आठ एम्प्लॉयज बैठते हैं, आठों एम्प्लॉयज के कंप्यूटर हैं, तो हम लोग क्या करेंगे, इनके बीच में एक नेटवर्क बनाने के लिए, इनको आपस में एक दूसरे से कनेक्ट करने के लिए बीच में एक हब लगाएंगे इस तरीके का, और इस हब से इन सारे एम्प्लॉयज के कंप्यूटर को कनेक्ट कर देंगे, तो इनके बीच में कंप्यूटर नेटवर्क बन जाएगा और अब एक डिवाइस जो है वो दूसरी डिवाइस को ईजिली कोई भी मैसेज सेंड कर सकती है, क्लियर, डेटा एक्सचेंज कर सकते हैं, इंफॉर्मेशन एक्सचेंज कर सकते हैं, है ना। तो बच्चा यहां पे एक प्रॉब्लम है बस, जो है ब्रॉडकास्ट मोड। ये जो हब है ये ब्रॉडकास्ट मोड पे काम करता है। ब्रॉडकास्ट मोड का मतलब क्या होता है, सुनिएगा अच्छे से, कि भैया यहां पे अगर कोई पर्सन, जैसे कि मान लीजिए हमारे यहां पे बैठी हुई है श्रुति कुमारी, है ना, हाँ कंसंट्रेटर भी बोलते हैं, राइट, इसको बिल्कुल सही बोला, कंसंट्रेटर भी बोलते हैं इसको, बहुत सही बोला श्रुति, है ना। तो हब को कंसंट्रेटर भी बोला जाता है, राइट। तो बच्चा जैसे मान लीजिए यहाँ श्रुति बैठी हुई है ना, ये श्रुति जी यहाँ पे बैठी हुई है। अब श्रुति जी ने कोई मैसेज सेंड किया है किसको, नवदीप को। नवदीप को मान लीजिए कोई मैसेज सेंड किया, ये बैठे नवदीप हमारे इस वाले पीसी पे, राइट। तो श्रुति ने कोई मैसेज सेंड किया यहां से, वो मैसेज गया हब तक, है ना, इस लाइन के थ्रू मैसेज गया हब तक। अब ये हब क्या करता है बच्चा, जो भी मैसेज आता है इसके पास, किसी भी डिवाइस से जो भी मैसेज आता है, उस मैसेज को ये सारी की सारी डिवाइसेस पे ब्रॉडकास्ट कर देता है। यानी इससे जो भी कंप्यूटर्स कनेक्टेड है, जो भी नोड्स कनेक्टेड है, उन सब पे ये उस मैसेज को भेज देगा। देखिए ये ग्रीन कलर से दिख रहा है आपको, जो मैसेज आया था रेड कलर का, उसको इसने सारी कंप्यूटर्स पे जो भी नोड्स कनेक्टेड है सब पे ब्रॉडकास्ट कर दिया। यानी बिल्कुल उसी तरीके का है जैसे आप व्हाट्सएप पे करते हैं ना, कोई मैसेज क्रिएट करो और उसको ब्रॉडकास्ट कर दो तो आपके सारे कॉन्टेक्ट्स को वो मैसेज पहुंच जाता है। सिमिलर वे में ये काम करता है कि श्रुति सिर्फ मैसेज सेंड करना चाहती थी नवदीप को, बट ये मैसेज यहां से जब हब पे पहुंचा तो हब ने क्या करा, इसको सारे पोर्ट्स पे, हब में जितने पोर्ट्स थे उन सारे ही पोर्ट्स पे इसको ब्रॉडकास्ट कर दिया। यानी इस हब से जितनी भी डिवाइसेस कनेक्टेड है सब पे ही मैसेज चला गया, है ना। अब बाकी के जो कंप्यूटर्स हैं वो देखेंगे यार ये मैसेज हमारे से रिलेटेड ही नहीं है, डेटा हमारे से रिलेटेड ही नहीं है, तो वो लोग तो इसको इग्नोर मारेंगे। और नवदीप भैया जिनके लिए मैसेज आया है वो इसको उठाएंगे, एक्सेप्ट करेंगे और रीड करेंगे, राइट। तो यहां पे प्राइवेसी बिल्कुल जीरो है बच्चा, बिल्कुल सही बोला नवदीप, प्राइवेसी बिल्कुल जीरो है, है ना। प्राइवेसी नाम की कोई चीज ही नहीं रही यहां पे। तो ब्रॉडकास्ट मोड पे काम करती है, नॉन इंटेलिजेंट डिवाइस कहा जाता है हब को। यह हब एक नॉन इंटेलिजेंट डिवाइस है। इसका जो ज्यादातर यूज किया जाता है वो स्टार और रिंग टोपोलॉजी में किया जाता है ना। बेसिकली स्टार टोपोलॉजी में यूज करते हैं, रिंग में भी नहीं ज्यादा करते हैं, स्टार टोपोलॉजी में यूज करते हैं। और ये मैक एड्रेस पे काम करता है बच्चा। ये डिवाइस जो है ये मैक एड्रेस पे काम करती है। मतलब ये क्या करती है, हब जो है ये सारे कंप्यूटर्स के मैक एड्रेस अपने पास सेव रखती है, है ना। जैसे कोई मैसेज आया उनको सारे के सारे मैक एड्रेसेस पे, सारी डिवाइसेस पे सेंड कर देना है, है ना, ब्रॉडकास्ट कर देना है मैसेज, है ना। किसी के मतलब का हो चाहे नहीं हो, सबके पास आएगा मैसेज, है ना। जिसको चाहिए वो एक्सेप्ट करो, बाकी लोग इग्नोर मारो, राइट। तो बच्चा यहाँ पे दो तरीके के हब होते हैं। ये हब भी दो तरीके के होते हैं, एक होता है एक्टिव हब, एक होता है पैसिव हब। एक्टिव हब क्या करता है, हब का काम करने के साथ साथ एम्पलीफायर यानी कि रिपीटर वाला काम भी करता है कि जब कोई सिग्नल आएगा इसके पास, जैसे ये एक्टिव हब है मान लो बीच में, तो जब कोई सिग्नल इसके पास आएगा यहां पे, है ना, तो ये क्या करेगा, उस सिग्नल को पहले तो एम्पलीफाई करेगा, यानी उसकी पावर को बढ़ाएगा, जो हमारा रिपीटर कर रहा था ना वही काम। तो ये सिग्नल, आने वाले सिग्नल को पहले तो पावर अप करेगा, बूस्ट करेगा, उसके बाद सबको सेंड करेगा। तो ये एक्टिव हब जो है ये दो काम करता है, एक तो रिपीटर का और एक हब का, दोनों काम कर लेता है। तो एक्टिव हब को कह सकते हैं हम रिपीटर प्लस हब है ना, ये रिपीटर प्लस हब है, राइट, दोनों काम कर लेता है, मल्टी टैलेंटेड है, है ना। और जबकि जो पैसिव हब है वो सिर्फ और सिर्फ हब का काम करता है, इसमें कोई रिपीटर का कंसेप्ट होता ही नहीं। क्लियर बच्चा? अब देखिए मैं आपको थोड़ा सा इसको डायग्राम से समझाता हूं कि कैसे कोई मैसेज जो है ये सब तक पहुंचता है, है ना। ये देखिएगा, इस एनिमेशन से समझिएगा कि हब काम कैसे करता है, अदरवाइज बच्चा ये थोड़ा समझने में मुश्किल हो जाएगी आपको। अब देखिए यहां पे ये कंप्यूटर है, है ना, ये मान लीजिए कौन है हमारे, ये थी श्रुति जी, है ना, ये श्रुति जी थी जिन्होंने मैसेज सेंड किया था, है ना। और यहां बैठा था मेरा नवदीप, है ना, नवदीप जी बैठे थे आखिरी वाले कंप्यूटर पे। जब श्रुति जी नहीं तो वो रेड डॉट वाला मैसेज दिख रहा है जाता हुआ, श्रुति के कंप्यूटर से यहां से देखिएगा रेड डॉट वाला मैसेज निकलेगा, ये देखिए ये निकला। अब ये सब तक पहुंच रहा है, है ना, सारे के सारे जो पोर्ट्स है सभी पे ये ब्रॉडकास्ट हो रहा है। ये रेड डॉट सारी पोर्ट्स पे ही चला गया, यानी सारे कंप्यूटर जो कनेक्टेड है सभी पे चला गया, यानी ब्रॉडकास्ट हो गया, राइट। चलिए तो भैया ये था हमारा डायग्राम जिससे हम लोगों ने समझा इसको, है ना। चलिए तो I hope कि सबको समझ में आ गया होगा, है ना। I hope कि बच्चा सबको समझ में आ गया होगा ये, राइट। तो इस एनिमेशन से बहुत हद तक क्लियर हो गया होगा आपको क्या पढ़ाना चाह रहा था मैं यहाँ पे, है ना। चलिए अब बढ़ते हैं बच्चा आगे, अब बढ़ते हैं आगे। अब इसके डिसएडवांटेज पढ़ लेते हैं फटाफट, है ना। क्या डिसएडवांटेज है भैया? सबसे बड़ी बात है कि भैया इसमें ट्रैफिक बहुत ज्यादा इंक्रीज कर रहा है कि जिसको मैसेज नहीं भी चाहिए उनको भी सेंड कर रहा है, है ना, जिसको मैसेज चाहिए भी नहीं उसको भी सेंड कर रहा है। ट्रैफिक बढ़ा रहा है, जबरदस्ती का ट्रैफिक बढ़ा रहा है। भैया जो मैसेज जिसके लिए गया है उसी को सेंड करो ना, बट सबको दे रहा है, है ना। तो ट्रैफिक बढ़ा रहा है, यहाँ पे ट्रैफिक बढ़ रहा है तो भैया सारे के सारे पैकेट्स के पास वो मैसेज जा रहा है, है ना। और सबसे बड़ी बात है कि एक्सटेंड हो सकता है, कॉलिजन के चांसेस है। मतलब कई बार क्या होता है कि आप बहुत ज्यादा मैसेजेस अगर नेटवर्क पे सेंड करेंगे तो आपस में टकराना चालू कर देते हैं ना, नष्ट होना चालू हो जाते हैं ना, राइट। तो बच्चा ये कॉलिजन का चांसेस भी बढ़ा देता है और ब्रॉडकास्ट करता है सारे के सारे पीसीस पे, तो ये गलत है, प्राइवेसी बिल्कुल जीरो है, राइट, प्राइवेसी है ही नहीं यहाँ पे, है ना। चलिए अब आते हैं अगली डिवाइस पे। इसको थोड़ा बहुत सॉल्व करने का काम करा ब्रिज ने, बट ये भी पूरी तरह से सॉल्व नहीं कर पाया था, है ना, इसमें भी कुछ कमियां रह जाएंगी, देखिएगा अभी, राइट। ब्रिज कैसे काम करता है देखिएगा भैया। अब क्या होगा, अब हम लोग जो हमारा नेटवर्क था ना, ये ये जो हमारा नेटवर्क था, एक दो तीन चार पांच छह सात कंप्यूटर थे मेरे पास। इन सात कंप्यूटर्स को बच्चा मैं क्या करूंगा, दो पार्ट में तोड़ दूंगा, है ना। जैसे आठ कंप्यूटर मान लो, तो आठ कंप्यूटर्स को मैंने दो पार्ट में तोड़ लिया, है ना। एक तो बनाया लैन वन, ये दिख रहा है आपको यहाँ पे, ये लोकल एरिया नेटवर्क वन, यानी ये जो हमारा पार्ट दिख रहा है आपको, ये तो बनाया लैन वन। इधर चार कंप्यूटर्स अटैच करे और चारों के बीच में एक हब लगा दिया, जो भी हमें हमने पढ़ा था ना हब, वो हब लगा दिया। ऐसे ही मैंने यहां पे भी चार कंप्यूटर्स अटैच करे और उनके बीच में भी एक हब लगा दिया, राइट। और इन दोनों हब्स के बीच में मैंने एक ब्रिज बनाया, है ना। ब्रिज मतलब ब्रिज एक डिवाइस है बच्चा, है ना, ब्रिज एक डिवाइस है। ये क्या कर रही है, इन दोनों लोकल एरिया नेटवर्क्स को कनेक्ट कर रही है। यानी ब्रिज का काम क्या है, दो separate separate local area networks को कनेक्ट करना, है ना। तो ये एक लैन वन है, ये लैन टू है, ये इन दोनों को कनेक्ट करने का काम कर रहा है, इनके बीच में पुल का काम कर रहा है, है ना। पुल, ब्रिज नाम सही दिया गया इसको, पुल का काम कर रहा है दोनों के बीच में, राइट। तो ब्रिज एक डिवाइस है जो कि दो लोकल एरिया नेटवर्क्स को कनेक्ट करती है, राइट। तो ये लिखा हुआ है देखिए, connects a local area network to another local area network, है ना। अब सुनिएगा ये काम कैसे करेगा। ये भी मैक एड्रेस की टेबल को सेव रखता है अपने पास, यानी ब्रिज में भी जितने भी कंप्यूटर्स यहाँ पे कनेक्टेड हैं इन सारे ही कंप्यूटर्स का मैक एड्रेस इसके पास सेव रहता है। तो ब्रिज क्या करता है, अपने पास एक टेबल बनाता है, है ना, जिस टेबल में लैन वन के सारे मैक एड्रेसेस को सेव करता है, लैन टू के सारे मैक एड्रेसेस को सेव कर देता है, राइट, क्लियर।
अब देखिएगा, मान लीजिए वही वाला एग्जाम्पल लेते हैं हम लोग कि श्रुति जी ने यहां से कोई मैसेज सेंड किया, है ना, ये मैसेज गया, ठीक है, और ये जाना है नवदीप के पास, नवदीप बैठा है लैन टू के अंदर, तो श्रुति जी है लैन वन में और नवदीप जी है लैन टू में, राइट। तो मान लीजिए बच्चा, चलो पहले ये केस नहीं लेते, पहले एक मिनट, एक सेकंड के लिए रुकिएगा ना बच्चा। नवदीप मान लीजिए यहां नहीं बैठा, राइट, पहले सिंपल वाला केस लेते हैं। मान लीजिए कि नवदीप जी जो है वो यहां बैठे हैं, राइट, इधर इस वाले कंप्यूटर पे नीचे, राइट। तो श्रुति जी को मैसेज भेजना है नवदीप को, तो श्रुति का जो मैसेज है वो यहां से जाएगा इधर, है ना, जो सब मैसेज सेंड करेंगे वो सबसे पहले जाएगा ये हब पे। हब क्या करेगा बच्चा, हब इस मैसेज को सारी की सारी जो डेडिकेटेड लाइंस इससे कनेक्टेड है सब पे सेंड कर देगा, ये ब्रॉडकास्ट करता है, आपको पता है अभी अभी हमने पढ़ा। तो जैसे ही श्रुति जी ने मैसेज भेजा, हब ने क्या करा, इस मैसेज को सभी की सभी लाइंस जो इससे कनेक्टेड थी, चार लाइंस कनेक्टेड थी, चारों पे इसने मैसेज को सेंड कर दिया, यानी ब्रॉडकास्ट कर दिया। क्लियर। अब बच्चा ये मैसेज जो है ये ब्रॉडकास्ट हुआ है तो नवदीप के कंप्यूटर तक पहुंच गया होगा। बाकी के जो तीन कंप्यूटर है उन्होंने तो क्या करा, इसको इग्नोर मारा, बट नवदीप ने इसको एक्सेप्ट किया। ये मैसेज बच्चा ट्रेवल करता हुआ इधर भी तो गया होगा इस वाली लाइन पे, राइट, इस वाली लाइन पे भी गया। तो यहां बैठा हुआ है ब्रिज, है ना, ये एक तरीके से चौकीदार की तरह बैठा हुआ है। ब्रिज के पास सारे कंप्यूटर्स के मैक एड्रेसेस है कि लैन वन में कौन से कंप्यूटर्स हैं, लैन टू में कौन से कंप्यूटर हैं, इन सबके मैक एड्रेसेस ने सेव कर रखे हैं। तो जब ये मैसेज यहां से आएगा इस ब्रिज के पास, तो ब्रिज चेक करेगा कि जो ये मैसेज आया है, है ना, क्या ये किसी लैन टू के पीसी के लिए आया है क्या, इधर के लैन टू में किसी कंप्यूटर के लिए आया है क्या। तो भैया बोलेगा नहीं, ये जो मैसेज आया है, है ना, ये लैन टू के लिए नहीं है, ये तो लैन वन में कोई नवदीप जी बैठे हैं उसके लिए आया है, है ना। तो ये क्या करेगा, जब इस आने वाले मैसेज को देखेगा, इसमें देखेगा कि रिसीवर कौन है, रिसीवर है नवदीप, नवदीप जी बैठे हुए हैं लैन वन के अंदर। तो ये चेक करेगा कि ये जो नवदीप बैठा हुआ है ये लैन वन में है लैन टू में है। अगर लैन टू में है तो, तो उसको यहां से आगे जाने की परमिशन देगा। यानी मान लीजिए अगर नवदीप यहां बैठा होता इस वाले कंप्यूटर में तो, तो उसको आगे जाने की परमिशन देता, बट क्योंकि नवदीप इस लैन टू में है ही नहीं तो इसको आगे जाने से रोक देगा और ये मैसेज जो है यहीं पे ब्लॉक कर देगा, इसको रोक देगा बीच में, राइट। तो कह सकते हैं कि ब्रिज जो है ये एक पहरेदार है, एक चौकीदार है, है ना। ब्रिज जो है वो एक चौकीदार है, वो क्या करता है, आने वाले मैसेज को देखता है कि जो ये मैसेज आ रहा है ये नेटवर्क टू में किसी कंप्यूटर के लिए है क्या, अगर है तो उसको आगे जाने देगा, अदरवाइज यहीं ब्लॉक कर देगा। क्लियर आई बात समझ में? तो ये काम होता है ब्रिज का। अब सेकंड केस देखते हैं। अगर मान लीजिए कि जो हमारी श्रुति जी है उन्होंने जो मैसेज भेजा है, है ना, वो नवदीप जी के लिए है, बट नवदीप जी अब इस वाले नेटवर्क में नहीं है। नवदीप जी कहाँ है बच्चा? नवदीप जी बैठे इस वाले नेटवर्क में, राइट।
तो भैया अब क्या होगा, जब ये मैसेज आएगा यहां से तो ये पहरेदार जो है ब्रिज जो ये चेक करेगा कि ये जो मैसेज आया है, है ना, ये किसके लिए आया है, नवदीप के लिए आया है। नवदीप जी बैठे हैं लैन टू में, तो इसको अब आगे जाने की परमिशन दे देगा, बाईपास करने की परमिशन देगा, और ये मैसेज जाएगा हब के पास, हब इस मैसेज को सारी डिवाइसेस को सेंड कर देगा, तो नवदीप तक भी ये मैसेज पहुंच जाएगा, राइट। तो कुछ हद तक ब्रिज ने जो ट्रैफिक था उसको रोका कि अगर लैन टू के किसी रिसीवर के लिए आ रहा है ये मैसेज तो, तो इसको लैन टू में जाने दो मैसेज को, अदरवाइज इसको यहीं ब्लॉक कर दो। क्लियर? तो भैया फिर भी ट्रैफिक तो बढ़ा हुआ ही है, यहाँ पे भी कोई ट्रैफिक कम नहीं हुआ ज्यादा, कि अगर लैन टू के अंदर पीसी नहीं है तो ही ये ट्रैफिक को कंट्रोल कर रहा है। लैन वन में तो ब्रॉडकास्टिंग हो ही रही है, इधर तो ब्रॉडकास्टिंग हो ही रही है, राइट। तो कह सकते हैं कि पूरा कंप्लीट सोल्यूशन ये भी नहीं है, ठीक है। चलिए अब बढ़ते हैं आगे। इसके बाद आया बच्चा अगली डिवाइस, इसको बोलते हैं हम लोग स्विच। क्या है अगली डिवाइस? स्विच। ये है बच्चा हमारा फाइनल सोल्यूशन। इसको बोला जाता है इंटेलिजेंट हब, यानी ये कह सकते हैं कि इंटेलिजेंट डिवाइस है जो बहुत अच्छा काम करेगी कि जब सेंडर मैसेज सेंड करेगा रिसीवर के लिए तो सिर्फ रिसीवर के पास ही भेजेगी, बाकी किसी भी नोड के पास नहीं भेजेगी। तो प्राइवेसी रहती है, यहां पे सिक्योरिटी रहती है। जैसे देखिए, मान लीजिए वही वाला एग्जांपल ले रहा हूं मैं, ये श्रुति बैठी है हमारी, है ना, श्रुति ने कोई मैसेज भेजा है नवदीप के लिए, तो यहां बैठे हुए नवदीप जी हमारे, है ना, तो श्रुति ने मैसेज भेजा नवदीप के लिए, तो श्रुति का द्वारा सेंड किया गया मैसेज जाएगा स्विच पे। जैसे हम हब कनेक्ट कर रहे थे ना, हब की तरह ही दिखता है स्विच, ये देखो यहां पे देखो आप, है ना, स्विच भी हब की तरह ही दिखता है, मगर ये इंटेलिजेंट डिवाइस है। जैसे श्रुति मैसेज भेजेगी इस स्विच को, तो स्विच के पास मैसेज आएगा, तो स्विच भी क्या करता है, हब की तरह अपने पास मैक एड्रेस की टेबल बना के रखता है, और ये चेक करेगा कि जो आया है मैसेज उसमें रिसीवर का मैक एड्रेस डला हुआ होगा, तो चेक करेगा कि किसका मैक एड्रेस है, किस पीसी पे इसको भेजना है। तो देखिएगा यार इस मैसेज के अंदर नवदीप का मैक एड्रेस रजिस्टर है, यानी ये कंप्यूटर जो है, ये मैसेज जो आया है ये नवदीप के कंप्यूटर भेजना है। तो ये क्या करेगा, उस मैसेज के अंदर रिसीवर का एड्रेस देखेगा और उसी एड्रेस पे सिर्फ इस मैसेज को भेजेगा, बाकी कंप्यूटर्स पे इसको नहीं भेजेगा बच्चा, राइट। तो अगर ये मैसेज श्रुति के द्वारा नवदीप के लिए आया है तो उसको इंटेलिजेंटली ये सिर्फ नवदीप के पोर्ट पे ही सेंड करेगा, बाकी पोर्ट्स पे सेंड नहीं करेगा। तो ये है इंटेलिजेंट डिवाइस, जिसमें क्या हो रहा है, सिक्योरिटी मेंटेन हो रही है कि जो मैसेज किसी पर्टिकुलर डेडिकेटेड बंदे के लिए आया है उसी के पास वो मैसेज सेंड हो रहा है, बाकियों के पास सेंड नहीं हो रहा। क्लियर? ये कैसे पॉसिबल हो पा रहा है? क्योंकि इसने सारे कंप्यूटर्स की मैक एड्रेस की टेबल मेंटेन कर रखी है, यानी एक चिट्ठी बना रखी, एक लिस्ट बना रखी है जिसमें सारे मैक एड्रेस रजिस्टर्ड है। तो ये चेक करता है कि जैसे कोई मैसेज आता है तो उसमें किसका मैक एड्रेस है, रिसीवर में किसका मैक एड्रेस है, उसी मैक एड्रेस पे सिर्फ ये मैसेज को ब्रॉड सेंड करता है, बाकियों पे सेंड नहीं करेगा। क्लियर? तो अब मैसेज डायरेक्टली श्रुति से इस स्विच के पास आएगा, स्विच से जाएगा नवदीप के पास, राइट। चलिए इसको भी एनिमेशन में देखते हैं, समझते हैं, राइट। मैं थोड़ा सा बड़ा करता हूं पिक्चर को।
ताकि आप लोग इसको अच्छे समझ पाए, है ना। इसके बाद वाली दोनों डिवाइसेस बच्चा बहुत ईजी है, है ना, उसमें ज़्यादा दिमाग नहीं लगाना पड़ेगा। यहीं तक था जो टफ था, है ना, बाकी तो दोनों ईजी हैं, राइट। तो देखिए बच्चा यहाँ पे दो एग्जाम्पल दे रखे हैं। पहला एग्जाम्पल देखिए, ये श्रुति बैठी है यहाँ पे पहले वाले कंप्यूटर पे, यहां से मैसेज जा रहा है, ये दिख रहा है रेड डॉट, ये देखिएगा रेड डॉट देखिएगा यहाँ पे ना, ये देखिए रेड डॉट आया, ये गया है सीधा लास्ट वाले कंप्यूटर पे, यानी इस वाले कंप्यूटर पे यहां बैठा हुआ है नवदीप, राइट। तो बच्चा ये मैसेज जो है सिर्फ और सिर्फ इस वाले पोर्ट से गया अंदर और इधर से जा रहा है इस वाले पोर्ट पे, राइट। रेड डॉट को फॉलो करो, ओनली रेड डॉट को। रेड डॉट इस वाले लोन से अंदर घुसेगा और सीधा जाएगा लास्ट वाले पे, बाकी किसी को मैसेज डिलीवर नहीं हुआ, राइट। अब सिमिलरली एक और यूजर है यहां पे, ये रहा यूजर वन, है ना, और ये रहा यूजर टू, राइट। ये यूजर वन मैसेज सेंड कर रहा है यूजर टू के लिए, तो देखिए सिर्फ और सिर्फ यूजर वन से होके यूजर टू के पास ही जा रहा है, है ना, बाकियों के पास ये नहीं जा रहा। तो जो मैसेज जिस पर्टिकुलर पर्सन के लिए आ रहा है उसी पर्सन के पास सेंड होगा, बाकियों के पास सेंड नहीं होगा, राइट। क्लियर बच्चा? तो आपको इस एनिमेशन से क्लियरली समझ में आ गया होगा, राइट। कोशिश करिए मैंने एनिमेशन के थ्रू थोड़ा सा आपको ज्यादा बेहतर समझाने की, राइट। चलिए बच्चा, चलिए तो स्टार्ट करें आगे की कहानी, स्टार्ट करें। चलिए चलिए भाई, ठीक है। चलिए बच्चा, तो अब आते हैं हम अगली कैटेगरी पे जो कि है network devices वाली कैटेगरी, है ना। अब जो नेटवर्क लेयर है, है ना, नेटवर्क लेयर है जो लास्ट लेयर है हमारी, ये देखिए मैं वापस जाता हूं पीछे थोड़ा सा आपको रिमाइंड करा देता हूं, राइट। चलिए तो बच्चा ये हब, ब्रिज और स्विच ये तीनों भी हमने पढ़ लिए हैं, ठीक है, ये तीनों भी हो गए हमारे कंप्लीट, राइट, जो नेट हमारे डेटा लिंक लेयर के थे, सेकंड वाली लेयर के थे। अब बची है थर्ड लेयर जिसमें आती है दो डिवाइसेस, राउटर और गेटवे। ये सबसे ज्यादा इजी और सबसे बड़ी बात है कि इनको तो मैं प्रैक्टिकल एग्जांपल से आपको चुटकियों में समझा दूंगा, राइट। तो बच्चा जैसे डेटा लिंक लेयर थी उसमें जो तीनों डिवाइस थी, चाहे वो स्विच था, चाहे हब था, चाहे वो ब्रिज था, तीनों मैक एड्रेस की टेबल बना रही थी अपने पास, मैक एड्रेस की टेबल को सेव कर रहे थे। यहां जो बच्चा ये डिवाइस है, है ना, ये थोड़ी सी अलग है। ये जो दो डिवाइसेस हैं ये आईपी एड्रेस को सेव करती है। अब ये IT address क्या होता है, आईपी एड्रेस क्या होता है, इंटरनेट प्रोटोकॉल एड्रेस। भैया जब भी आप अपने कंप्यूटर को इंटरनेट से कनेक्ट करते हैं ना, है ना, इंटरनेट से जब भी आप अपने कंप्यूटर को कनेक्ट करते हैं तो बच्चा इंटरनेट से जैसे आप कंप्यूटर कनेक्ट करते हैं तो इंटरनेट सर्विस प्रोवाइडर जो होता है आईएसपी, वो आपको एक आईपी एड्रेस अलोकेट करता है जो कुछ इस तरीके का दिखता है, one ninety two dot one sixty eight dot one dot thirty two, right. ये कुछ इस तरीके का दिखता है। तो जब भी आप अपने कंप्यूटर को कनेक्ट करते हैं इंटरनेट पे, तो जैसे आपने एयरटेल के नेटवर्क पे कनेक्ट किया तो आपको इंटरनेट सर्विस प्रोवाइडर जो है एयरटेल जो है वो आपको एक आईपी एड्रेस एलोकेट करेगा, आपका जो राउटर है वो आपको एक आईपी एड्रेस एलोकेट करेगा, है ना। और वो आईपी एड्रेस क्या है, बेसिकली आपकी पहचान है उस नेटवर्क के अंदर, आपका एक आइडेंटिटी नंबर है, जैसे हमारा रोल नंबर होता है ना, वैसे वो आइडेंटिटी नंबर है, राइट। ऐसे ही जैसे आप अब अगले दिन मान लीजिए कहीं और जाते हैं, वहां जियो के नेटवर्क पे अपने लैपटॉप को कनेक्ट करते हैं तो वहां आपको एक अलग आईपी एड्रेस मिलेगा, राइट। तो आईपी एड्रेस वेरी कर सकता है जब अलग अलग नेटवर्क्स में हम वेरी करते हैं, चेंज करते हैं, राइट। अब समझिएगा, ये जो दोनों डिवाइस है आईपी एड्रेस पे काम करती है, है ना। कैसे काम करती है सुनिएगा अच्छे से भाई। जैसे राउटर, राउटर क्या करता है, आपने अगर अपने घर पे इंटरनेट लगवा रखा हो तो आपको पता होगा कि हम लोग क्या करते हैं, जब घर पे इंटरनेट लगाते हैं तो हमारे पास एक इंटरनेट वाले भैया आते हैं, वो क्या करते हैं, बाहर की जो लैन है, बाहर की जो इंटरनेट केबल है, वहां से एक लाइन बिछाते हैं हमारे घर तक, है ना, एक लैन केबल बिछाते हैं और फिर घर पे एक राउटर लगाते हैं इस तरीके की, एक डब्बा लगाते हैं, एक बॉक्स लगाते हैं जिसमें दो एंटीना या एक एंटीना होता है, और यही होता है हमारा राउटर, है ना। इस पे कुछ लाइट्स भी ब्लिंक कर रही होती है यहाँ पे, है ना। तो ये होती है डिवाइस होती है दो एंटीना वाली, इसी को बोलते हैं हम लोग राउटर। क्या बोलते हैं, राउटर, है ना। अब जो बच्चा ये हमारी नेटवर्किंग डिवाइस है जो कि क्या कर रही है, बाहर के इंटरनेट को, बाहर की जो लाइन जा रही है इंटरनेट की, उसको हमारे घर के कंप्यूटर से, डिवाइसेस से कनेक्ट करने में हमारी मदद करेगी। यानी आपके घर के जितने भी कंप्यूटर, जैसे आपके घर पे डेस्कटॉप पड़ा हुआ है, तो आप इसमें से एक लैन केबल निकाल के उस डेस्कटॉप पे लगा देते हैं। घर पे अगर आप मोबाइल चला रहे हैं तो मोबाइल को वाईफाई से आप इस राउटर से कनेक्ट कर देते हैं, राइट। तो सिमिलरली घर की जितनी भी डिवाइसेस है, ये डिवाइसेस दिख रही है आपको, अलग अलग डिवाइसेस, इन डिवाइसेस को हम लोग क्या करते हैं, इस राउटर से कनेक्ट कर देते हैं। ये हमारा राउटर है और ये राउटर क्या करता है बेसिकली बच्चा, ये राउटर हमारे घर के नेटवर्क को, हमारे घर की डिवाइसेस को बाहर के इंटरनेट से कनेक्ट करने में हमारी मदद करता है। यानी कह सकते हैं कि इंटरमीडिएट डिवाइस है जो कि हमारे घर की डिवाइसेस को बाहर के इंटरनेट से कनेक्ट करता है, राइट। तो अब इसका यूज क्या है और यूज क्या है सुनिएगा। तो बच्चा router basically connects LANs to WAN, WAN मतलब वाइड एरिया नेटवर्क जिसको हम बोलते हैं इंटरनेट, है ना, वाइड एरिया नेटवर्क जिसका बेस्ट एग्जांपल है इंटरनेट, है ना। तो आपने अगर मेरी टाइप्स ऑफ नेटवर्क वाली क्लास देखी हो तो local area network, private personal area network, metropolitan area network, wide area network मैंने समझाया था। तो वाइड एरिया नेटवर्क का मैंने सबसे बेस्ट एग्जांपल बताया था इंटरनेट, है ना। तो ये हमारे घर के लोकल नेटवर्क को इंटरनेट से कनेक्ट करने में हमारी मदद करता है, इंटरमीडिएटर की तरह काम करता है, राइट, क्लियर। चलिए तो बच्चा ये जो राउटर होता है ये बेसिकली क्या करता है, हमारे पास अपने पास एक आईपी एड्रेस की टेबल मेंटेन रखता है, है ना। जैसे ही आप अपने घर की डिवाइसेस को इस राउटर से कनेक्ट करते हैं तो ये राउटर आपको क्या करता है, एक इंटरनेट पे आपकी एक आइडेंटिटी प्रोवाइड कराता है, आपको एक आईपी एड्रेस एलोकेट करता है, है ना। वो आईपी एड्रेस जो आपके घर के नेटवर्क में आपकी पहचान है, है ना। अब जब भी कोई मैसेज आएगा बाहर से, है ना, सुनिएगा अच्छे से इस लाइन को, आप इसका मेन वर्क सुनिएगा।
कि मेन वर्क क्या है इसका। अरे यार ये क्या हो गया, सॉरी। चलिए मेन वर्क क्या है सुनिएगा अच्छे से इसको, कि बच्चा जब भी आपके घर पे कोई मैसेज आएगा, जैसे मान लीजिए बाहर से कोई डेटा पैकेट आया, कोई मैसेज आया, है ना, तो ये मैसेज पहले जाएगा राउटर के पास, आपके राउटर के पास जाएगा। ये राउटर यहां पे चेक करेगा कि जो ये मैसेज आया है, है ना, क्या ये आपके घर के किसी आईपी एड्रेस के लिए आया है, यानी घर में मौजूद किसी डिवाइस के लिए आया है। अगर ये आपके घर में मौजूद किसी डिवाइस के लिए आया है तो, तो उसको अंदर आने की परमिशन देगा, अदरवाइज इसको यहीं पे ब्लॉक कर देगा, क्लियर, इसको यहीं से रिटर्न कर देगा। यानी कह सकते हैं कि हमारे घर का चौकीदार जो है वो राउटर है। बाहर से जो भी मैसेज आता है उसको पहले ही चेक करता है कि क्या ये किसी इनकमिंग अंदर ये इनकमिंग मैसेज आ रही है इंटरनल किसी डिवाइस के लिए क्या हमारे घर की, अगर है तो उसको डिलीवर करना है, अदरवाइज बाहर से ही रवाना कर दो, राइट, क्लियर बच्चा। तो ये है राउटर का काम। अब आती है अगली डिवाइस, हमारी लास्ट डिवाइस गेटवे। इसको समझिएगा अच्छे से। गेटवे क्या करता है बच्चा? गेटवे का काम होता है कि gateway is a device that connects dissimilar networks. भैया समझिएगा इसको, कहानी समझाऊंगा बहुत अच्छे समझ में आएगा, वरना गेटवे अच्छे भलों को समझ में नहीं आया है ना। सुनिएगा, ये क्या करता है बच्चा, एक इंटेलिजेंट कनेक्शन क्रिएट करता है। कैसा कनेक्शन? जैसे मान लीजिए कि भैया हमारे पास ये दो नेटवर्क हैं, एक नेटवर्क आपको यहां दिख रहा है, है ना, ये फर्स्ट वाला नेटवर्क है, ये सेकंड वाला नेटवर्क है, राइट, और दोनों नेटवर्क बिल्कुल अलग है। कैसे अलग है कि मान लीजिए भैया ये जो नेटवर्क है ये तो बीएसएनएल का है, है ना, जिसको हम लोग बोल सकते हैं थ्री जी नेटवर्क है, पहले के जमाने का नेटवर्क है। और ये जो नेटवर्क है ये है हमारा जियो फाइबर नेटवर्क, है ना। तो जियो फाइबर आपको पता है भैया किस पे काम करता है, फाइव जी टेक्नोलॉजी पे, है ना। तो ये तो है जियो फाइबर फाइव जी टेक्नोलॉजी पे काम कर रहा है ये वाला नेटवर्क, ये नेटवर्क वन है और ये नेटवर्क टू है, है ना। तो दोनों जो नेटवर्क्स हैं, नेटवर्क वन और नेटवर्क टू, दोनों बिल्कुल अलग टोपोलॉजी पे है, दोनों का स्ट्रक्चर ही बिल्कुल अलग है। ये तो है जियो वाला और ये है हमारा थ्री जी वाला ट्रेडिशनल। तो बच्चे ये दो डिसिमिलर टाइप के नेटवर्क्स हैं, है ना। ओके ओके ओके, एक मिनट बच्चा, डाउट आया किसी का, श्रुति कुमारी का। सर आप बोले कि सबका आईपी एड्रेस अलग होता है, सबके बाहर से मैसेज आएगा तो पता कैसे चलेगा कि हमारे घर के लिए आया है, है ना। तो बच्चा ये काम कौन करेगा? हाँ, फायरवॉल की तरह भी होता है बच्चा, राइट। सुनिएगा अच्छी बात श्रुति, आपके क्वेश्चन का आंसर दे रहा हूं सबसे पहले कि जो हमारा मैंने बताया ना कि आपको जो राउटर है आपका, ये जो राउटर जो है ये एक अपडेटिंग राउटिंग टेबल मेंटेन करता है अपने पास। ये जो राउटर है ये अपने पास एक आईपी एड्रेस की टेबल मेंटेन रखता है, राइट। तो इसके पास आपके घर के जितने भी नेटवर्किंग डिवाइस कनेक्टेड हैं इससे, उन सब की आईपी एड्रेस की टेबल बनी हुई होगी कि मेरे घर पे ये चार डिवाइसेस हैं, राउटर को पता होगा कि इस घर में ये चार डिवाइसेस हैं और चारों के आईपी एड्रेस यही है, राइट। तो अगर वो मैसेज जो आया है वो अभी यहाँ पे किसी डिवाइस के लिए है, अभी यहाँ पे चार डिवाइसेस कनेक्टेड हैं, एट प्रेजेंट चार डिवाइस कनेक्टेड हैं, उनमें से किसी पर्टिकुलर डिवाइस के लिए आया, उसके आईपी एड्रेस के लिए आया है वो मैसेज, तो उसको आने की परमिशन देगा, है ना। अब मान लीजिए कि वो डिवाइस यहाँ पे मौजूद ही नहीं है, है ना, वो बंदा यहाँ से निकल गया और किसी और नेटवर्क पे चला गया, वहाँ जाके उसने अपनी डिवाइस कनेक्ट कर रखी है। तो जब ये मैसेज आएगा तो ऑब्वियसली बात है जिस आईपी एड्रेस के लिए आया है वो आईपी एड्रेस तो मौजूद ही नहीं है, वो खुद नेटवर्क से ही नहीं कनेक्टेड, वो तो कहीं और बैठा है, किसी और नेटवर्क पे कनेक्टेड बैठा है, तो उसको एक्सेप्ट ही नहीं करेगा ये, राइट क्लियर। मतलब जो आपके लिए मैसेज आया है, है ना, वो उस मैसेज पे लिखा रहता है आईपी एड्रेस रिसीवर का कि ये आईपी एड्रेस है, इसके लिए मैसेज आया है, तो वो आईपी एड्रेस वाली डिवाइस एट प्रेजेंट उस घर में मौजूद होनी चाहिए। अगर वो मौजूद है, कनेक्टेड है उस राउटर से, तो, तो उसको मैसेज भेजेगा, अदरवाइज है ही नहीं तो भैया फिर खेल ही खत्म, राइट। समझ में आया बच्चा? श्रुति जल्दी से बता दो, समझ में आ गया क्या? तो हम आगे बढ़ जाए, राइट। चलिए अब बच्चा सुनिएगा अच्छे से, अब बच्चा सुनिएगा अच्छे से कि भैया यहां पे दो डिवाइसेस है। हाय सयान, क्या हाल है बच्चा? तो मैंने आपको बताया था अभी अभी राउटर इसके गेटवे के बारे में समझा रहा था मैं आपको कि गेटवे में होता क्या है। बेसिकली दो अलग अलग नेटवर्क्स हैं, एक जियो फाइबर नेटवर्क, एक बीएसएनएल नेटवर्क है। ये थ्री जी टेक्नोलॉजी पे काम कर रहा है, वो फाइव जी टेक्नोलॉजी पे काम कर रहा है। तो कह सकते हैं एक थ्री जी एक फाइव जी है, दोनों का स्ट्रक्चर ही पूरा अलग होगा, दोनों के अंदर प्रोटोकॉल्स ही अलग होंगे, दोनों का पूरा आर्किटेक्चर अलग होगा, है ना। अब मान लीजिए कि यहां पे कोई बंदा बैठा हुआ है, है ना, ये है यूजर वन, इस यूजर वन ने, ठीक है, इस यूजर वन ने यहां से मैसेज सेंड किया है इधर बैठे किसी बंदे के लिए, राइट, यूजर टू के लिए। तो भैया जब यूजर वन यहां से मैसेज सेंड करेगा यूजर टू के लिए, तो मैसेज अब क्या करेगा, एक नेटवर्क से दूसरे नेटवर्क में ट्रेवल करेगा, और दोनों नेटवर्क्स का आर्किटेक्चर बिल्कुल अलग है। ये तो भैया फाइव जी है, ये थ्री जी है, तो कह सकते हैं दो डिसिमिलर नेटवर्क्स हैं, इसका नेटवर्क बिल्कुल ही अलग है, ये बिल्कुल अलग है, दोनों डिफरेंट डिफरेंट नेटवर्क हैं, राइट। तो दो डिफरेंट डिफरेंट टोपोलॉजी या दो डिफरेंट डिफरेंट आर्किटेक्चर के नेटवर्क्स के बीच में कम्युनिकेशन कराने के लिए कौन होता है, गेटवे होता है। और ये गेटवे जो होता है फायरवॉल की तरह भी काम करता है, राइट, यानी ब्लॉकिंग करता है अगर कोई मैसेज हमारे काम का नहीं है तो, राइट। क्लियर, दोनों काम करता है। क्लियर बच्चा, समझ में आ गया? तो गेटवे का सिंपल सी बात है, gateway generally internet service provider जो होते हैं वो लोग इसको यूज करते हैं। Gateway is the internet service provider that connects the user to internet. The gateway can also access firewall और एपीआई गेटवेज, है ना। तो बेसिकली गेटवे का यूज यही होता है कि दो डिफरेंट, दो डिसिमिलर नेटवर्क्स को आपस में कनेक्ट करना। क्लियर? तो कुंदन जी आपका डाउट देखते हैं हम। How to establish TCP connection, बच्चा ये हम लोग पढ़ेंगे नेटवर्किंग में, है ना। आप अलग से मेरे से मिलिएगा, मैं आपको बताऊंगा बिल्कुल टीसीपी कनेक्शन कैसे मेंटेन किया जाता है, पूरे डिटेल में समझाएंगे, राइट। क्लियर? चलिए, और कोई दिक्कत बच्चा?
बिल्कुल गेटवे फायरवॉल की तरह होता है, है ना, थोड़ा थोड़ा फायरवॉल की तरह भी काम करता है, राइट। चलिए तो बच्चा यहीं पर होती है हमारी आज की क्लास खत्म, ठीक है। अगर कोई डाउट हो तो आप पूछ सकते हैं कमेंट्स में, बट जाने से पहले इस वीडियो को लाइक जरूर करिएगा, शेयर जरूर करिएगा, राइट। और I hope कि आपको सारी डिवाइसेस समझ में आई हो। तो भैया अगर डिवाइसेस समझ में आ गई हो तो कमेंट करिए और बताइए कि वीडियो कैसा लगा, है ना, कमेंट जरूर करिएगा जाने से पहले। और एक बात और, इस वीडियो को अपने सारे कॉन्टेक्ट्स में शेयर करिए, अपने सारे फ्रेंड्स के साथ जिनके पास भी आईपी या सीएस है, ताकि वो लोग भी भैया पढ़ सकें इस लेक्चर को और एंजॉय कर सके हमारी इस थ्योरी को, राइट। चलिए इंटरनेट और वेब कब कराएंगे बच्चा, वो है परसों वाली क्लास में हमारी, राइट। कल तो हमारा खत्म हो जाएगा यहीं पे, कल तो हमारा शायद I think, uh, networking devices के अलावा नेटवर्क टोपोलॉजीज पे क्लास है, तो जो बचा हुआ पार्ट है ना हमारा वेब वाला, राइट, उसका वीडियो हम जल्दी बनाएंगे, है ना। डब्ल्यू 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 क्या होता है, इंट्रोडक्शन टू इंटरनेट क्या होता है, एस एम टी पी protocol क्या होता है, ईमेल क्या होता है, यू आर एल क्या होता है, इसके ऊपर पूरा एक वीडियो बनाने वाला हूँ, राइट, पूरा एक कंप्लीट वीडियो बनाऊंगा दो पार्ट में, ठीक है। चलिए तो बच्चा दो टाइप के सब्सक्रिप्शन होते हैं, एक होता है प्लस सब्सक्रिप्शन, एक होता है आइकॉनिक सब्सक्रिप्शन। प्लस सब्सक्रिप्शन मिलता है आपको live classes, weekly test, structured course progress report, unlimited access, और यहां मिलता है बच्चा आपको study planner, personal guidance, test analysis, expert guidelines और स्टडी मटेरियल, है ना, और पर्सनल मेंटोर भी मिलता है भाई, है ना। चलिए तो बच्चा अनअकैडमी के प्लस सब्सक्रिप्शन में आपको ट्वेल्व मंथ्स का सब्सक्रिप्शन मिल जाता है मात्र ग्यारह सौ पच्चीस रुपये पर मंथ पे। और यहां पे आपको अगर आप प्लस सब्सक्रिप्शन के अलावा आइकॉनिक सब्सक्रिप्शन लेना चाहते हैं तो ये मिलता है आपको इक्कीस सौ रुपये पर मंथ पे। इस पर अगर आप रेफर कोड लगाएंगे ना AG01 तो आपको मिल जाएगा टेन परसेंट का एक्स्ट्रा ऑफ, राइट। चलिए बच्चा अनअकैडमी का मेगा ऑफर आता है जो कि प्लस सब्सक्राइबर्स के लिए होता है, सिक्स टू ट्वेल्थ क्लासेस के लिए होता है। ट्वेल्व मंथ्स का सब्सक्रिप्शन लेने पर आपको दो महीने का सब्सक्रिप्शन फ्री मिलता है, राइट। चलिए thank you so much Shruti, है ना, Kunda ji thank you so much perfect lecture के लिए भैया, है ना। चलिए तो बच्चा यहाँ पे आप लोग ओपन हाउस सेशन भी हम लोग के कनेक्ट कर सकते हैं जो कि कल होने वाले हैं। बच्चा अनअकैडमी के प्रोडिजी टेस्ट की बात करूं, थर्टीन फैब को ये टेस्ट होने वाला है, इसमें जरूर एनरोल करिए AG01 code लगा के, है ना। थर्टीन फैब को ये टेस्ट है। यहाँ पे बच्चा आपको मौका मिलता है बहुत सारे एक्साइटिंग प्राइजेस जीतने का, MacBook Air, Air, Apple iPhone, Apple iPad, Amazon Echo Dot और अमेजॉन के वाउचर्स, बीस लाख तक का कॉलेज ग्रांट है, यानी आप लोग अपनी यूजी और पीजी की पढ़ाई बिल्कुल फ्री कर सकते हैं, है ना। बीस लाख तक का कॉलेज ग्रांट कोई नहीं देता बच्चा, यहां मिल रहा है आपको। इसके अलावा hundred percent scholarship, seventy five percent scholarship, twenty five percent scholarship भी अवेलेबल है, राइट। चलिए तो बच्चा अनअकैडमी के term 2 के बैचेस स्टार्ट हो चुकी हैं, क्लास इलेवन के भी, class 12 के भी, जल्दी से जाके एनरोल करिए, गाड़ी कहीं छूट ना जाए, है ना। अनअकैडमी की फ्री स्पेशल क्लासेस होती है, जिनमें होते हैं पोल्स, क्विजेस और बहुत सारे एक्साइटिंग कनेक्टिविटीज, है ना। तो बच्चा यहाँ आप रियल टाइम के अंदर अपने एजुकेटर से इंटरेक्ट कर सकते हैं और बातें कर सकते हैं, राइट। चलिए तो बच्चा अब मिलते हैं हम लोग अगली क्लास में। तो अगर आप अनअकैडमी की फ्री स्पेशल क्लासेस ज्वाइन करें तो AG01 code लगाइए और ज्वाइन करिए। चलिए thank you so much बच्चा। और एक आपको आखिरी में इंफॉर्मेशन देना चाहूंगा कि अभी अनअकैडमी ने एक बहुत अच्छा ऑफर लॉन्च किया आज। थ्री मंथ्स का अगर कोई सब्सक्रिप्शन लेता है तो उसको वन मंथ एक्स्ट्रा दिया जा रहा है बोनस, ठीक है। तो बस करना क्या है, लेते वक्त सब्सक्रिप्शन लेते वक्त AG01 कोड लगाओ और ले लो सब्सक्रिप्शन तीन महीने के लिए। सिर्फ तीन महीने में हमारा एग्जाम का काम हो जाना है। एग्जाम हमारे अप्रैल के अंदर है, तो अप्रैल तक हमको पढ़ना है, फैब मार्च अप्रैल हमारा काम हो गया। तो तीन महीने का सब्सक्रिप्शन ले लो और एंजॉय करो, राइट। AG01 कोड लगाइएगा तो ये वन मंथ आपको एक्स्ट्रा फ्री मिलेगा, राइट। चलिए तो बच्चा अगर आपको पूरे वीडियो के अंदर कोई भी कंटेंट इनअप्रोप्रिएट लगा हो तो डिस्क्रिप्शन में आके रिपोर्ट कर सकते हैं। थैंक यू सो मच, मिलते हैं अगले वीडियो में। लाइक करिएगा, शेयर करिएगा, शेयर जरूर करिएगा, लाइक ठोकिएगा, ठोको लाइक, ठोको लाइक, है ना।